Hello students, welcome to ASPIRE ACADEMY. मेरा नाम है Tarique Anwar और बच्चों आज के इस lecture में जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है आपका ApplicationOfIntegrals. और ApplicationOfIntegrals में जो हम लोग आज देखने वाले हैं वो है आपका AreaUnderCurve. तो AreaUnderCurve का आज हम लोग वन शॉट करने वाले हैं। आज के इस lecture में हम लोग समझेंगे कि किस तरह से दिए हुए कर्व से हम लोग एरिया फाइंड आउट करते हैं। तो आज का ये lecture बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है और इंटरेस्टिंग भी है ना, आपके बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से एक फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आपका रहता ही रहता है, है ना। और साथ साथ एक चीज़ और कि अभी जो इस lecture में जो हम लोग कवर करने वाले हैं वो है आपका area under simple curve. Area between two curves जो है आपका वो हट चुका है सिलेबस से। तो हम लोग देखने वाले हैं जो भी आपका स्टैंडर्ड, अ, फॉर्म है, आपका स्टैंडर्ड कर्व्स है, जैसे आपका लाइन हो गया, सर्कल हो गया, पैराबोला हो गया, इलिप्स हो गया, उस पे, उसी पे बेस्ड हम लोग कुछ क्वेश्चन करने वाले हैं। और साथ साथ फॉर द सेफर साइड कुछ और एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी हम लोग कर लेंगे, जैसे लाइन और कर्व के बीच में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, समझते हैं कि किस तरह से हम लोग एरिया फाइंड आउट करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि एरिया हम लोग किस तरह से फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। आ जाइए हम लोग फटाफट वन शॉट है, फटाफट रिवीजन कर लेते हैं किस तरह से हम लोग एरिया फाइंड आउट करते हैं। अभी हम लोग फाइंड आउट कर रहे हैं area y is equal to कोई कर्व आपको गिवन है, ठीक है, और इसका एक बाउंड्री आपको गिवन है कि x is equal to a से और x is equal to b के बीच में आप एरिया फाइंड आउट करके बताइए, ठीक है। तो मान लेते हैं कि हमारे पास एक सिंपल सा कर्व है, यही है आपका y is equal to f x, ठीक है। अब इसमें आपको देख रहे हैं कि कहां से कहां एरिया आपको फाइंड आउट करना है, यानी x is equal to a से और x is equal to b के बीच में, और इस x axis के साथ ये जो कर्व है क्या एरिया बना रहा है, ठीक है। अब आइए किस तरह से एरिया हम लोग फाइंड आउट करेंगे। तो सिंपल सी बात है, हम लोग क्या करते हैं, यहां से एक x डिस्टेंस पे एक एलिमेंट्री स्ट्रिप हम लोग कंसीडर करते हैं, ठीक है। X के अलोंग कर रहे हैं तो यहां पर हम इस चीज को dx लेंगे, क्या लेंगे, dx, यहां से x डिस्टेंस पे, ठीक है। और ये जो इसका हाइट होगा, ठीक है, या तो y लिखिए या इस चीज को fx लिखिए, ठीक है, या लिखिए y लिखिए या फिर आप उसको fx लिखिए, ठीक है। अब क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले इस ये जो एलिमेंट्री पार्ट है dx जिसका थिकनेस आप माने हैं, ठीक है, उसका हम लोग एरिया फाइंड आउट करते हैं, ठीक है ना।
तो सबसे पहले हम लोग निकाल लेते हैं कि एरिया ऑफ स्ट्रिप, वो जो छोटा सा स्ट्रिप है, एरिया ऑफ स्ट्रिप जो हम लोग कंसीडर किए हैं, है ना, इसका एरिया। तो देखिए इसको थोड़ा सा आप बड़ा बना के देखिए कि ये किस टाइप से दिख रहा है, ठीक है ना, रेक्टेंगल टाइप से दिख रहा है, है ना। वो जो रेक्टेंगल है उस रेक्टेंगल का ये जो विड्थ है क्या है, dx है, और ये जो हाइट है इसका क्या है आपका, y लिखिए या फिर fx लिखिए। तो क्या होता है रेक्टेंगल का एरिया आपका, लेंथ इनटू ब्रेथ, यानी इसमें जो दिख रहा है dx और y, इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए तो क्या हो जाएगा y इंटू dx, ठीक है। तो देखिए ये जो आपका स्ट्रिप जो आप कंसीडर किए हैं ds, dx थिकनेस का, उसका एरिया हुआ। अब हमको क्या करना है, इस कर्व से जो टोटल एरिया बन रहा है वो फाइंड आउट करना है। उसके लिए अब हम क्या करेंगे कि अगर सपोज इसी तरह के स्ट्रिप को अगर हम ऐड करते चले जाएं, ऐड करते चले जाएं, तो क्या होगा कि जब हम ऐड कर लेंगे तो ऐसा दिख रहा है कि ये पूरा एरिया आपको दे देगा ये, ठीक है। तो आते हैं, ठीक है। तो देखिए एक इसका नेमिंग कर दीजिए, ए बी सी और डी, इस तरह से। तो आइए यहाँ पर लिखते हैं क्या हो जाएगा, area of region, area of region क्या है रीजन, क्या कौन सा रीजन आप फाइंड आउट कर रहे हैं, ए बी सी डी, और फिर वापस आ जाइएगा तो ये क्लोज्ड हो जाएगा, ठीक है। तो क्या करेंगे अब देखिए हमको क्या करना है, ये जो छोटा छोटा जो मेरा स्ट्रिप्स है उसको ऐड करते जाना है। तो ऐड करने का काम हम किससे ले लें, इंटीग्रेशन से। और कहां से कहां तक आपको एरिया फाइंड आउट करना है, ए टू बी तक। चलिए ए टू बी ऐड कर लिया। अब किसको ऐड करना है, ये जो मेरा स्ट्रिप था इसके एरिया को ऐड कर देंगे तो ये टोटल एरिया दे देगा, यानी y और dx। यही आपका AreaUnderCurve निकालने का फॉर्मूला समझ लीजिए, टेक्निक समझ लीजिए, यही है, याद रखिएगा, ठीक है। ये x के अलोंग है, ठीक है। अब आ जाइए, अगर यही चीज अगर y के अलोंग होता, अगर हम स्ट्रिप अगर y एक्सिस के अलोंग अगर लेते, इधर x और ये आपका y, अगर कर्व ऐसे होता और यहां बोलता आपको कि y is equal to A से और y is equal to B के बीच में आप एरिया फाइंड आउट करके बताओ, तो क्या करते हम y के अलोंग एक स्ट्रिप लेते छोटा, है ना, जिसका थिक यहाँ इसका जो विड्थ होता वो क्या होता, डी वाई होता। वाई के अलोंग ले रहे हैं ना, ये क्या है आपका वाई है, तो वाई के अलोंग लेंगे तो डी वाई हो जाएगा। तो यहाँ से जो एरिया आपका निकल के आएगा वो क्या होगा, A to B, A to B. और यहाँ देखिए यहाँ क्या हुआ है आपका वाई डी एक्स, या इसी को आप ऐसा भी लिख सकते हैं ए टू बी वाई के जगह पर फिर जो एफ एक्स है, क्योंकि यहाँ डी एक्स है तो एफ एक्स डी एक्स लिख लीजिए ऐसा, ठीक है। तो यहाँ वाई डी एक्स लिखे थे, यहाँ डी वाई ले रहे हैं तो डी वाई के लिए क्या करना पड़ेगा, एक्स ऐसा डी वाई, ठीक है। तो ये हो जाएगा फिर से आपका ए टू बी और एक्स के जगह पर जो वाई का फंक्शन होगा रख दीजिएगा। यहाँ से मान लीजिए जो फंक्शन है x is equal to f y में है ऐसा, ठीक है, कोई दिक्कत। तो इस तरह से हम लोग एरिया फाइंड आउट कर लें, ठीक है। अब आ जाइए Class 12 में अभी आपका जो सिलेबस है वो सिर्फ सिंपल कर्व के बारे में है और कुछ स्टैंडर्ड जो कर्व्स है आपका सर्कल हो गया, एलिप्स हो गया, पैराबोला हो गया और लाइन है, बस यही है। Area between two curves remove हो चुका है, तो इसलिए बहुत आसान हो गया अब ये, ठीक है। तो फटाफट रिवीजन कर लीजिएगा, अच्छा है, यहाँ से एक ना एक क्वेश्चन आपका रहता ही रहता है आपके एग्जाम में, ठीक है। अब आते हैं, तो ये हो गया आपका कि एक्स के अलोंग और फिर वाई के अलोंग। अब आते हैं, अब हम लोग देखते हैं कि एक पॉसिबिलिटी ऐसा भी हो सकता है, ये कर्व आपका नीचे है, ठीक है, कर्व एक्स एक्सिस के नीचे है, कोई दिक्कत नहीं है, नीचे भी है तो एरिया तो हम तो निकाल ही लेंगे, ठीक है। यहाँ भी वही काम करना है, ठीक है ना। इसका जो y is equal to f x है ना, यहाँ पर नीचे होने की वजह से ये y जो हो जाएगा यहाँ से क्या हो जाएगा, y आपका निगेटिव हो जाएगा, ठीक है। एरिया तो निगेटिव होगा नहीं, तो इस, इस तरह का एरिया अगर आपको नीचे में एक्स एक्सिस के अगर डाउनवर्ड नीचे में अगर एरिया फाइंड आउट करना हो तो यहाँ से जो एरिया निकालिएगा उसके लिए क्या कीजिएगा, करना तो वही है ए टू बी है ना, ए टू बी और ये y और dx कर लीजिएगा। बस यहाँ क्या करना है, दो डंडे लगा दीजिएगा, ठीक है ना, मोड लगा लेंगे तो इस तरह से एरिया निगेटिव होने का टेंशन खत्म हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। अब आते हैं एक और देखते हैं और क्या पॉसिबिलिटी है। अगर सपोज इस तरह से, अभी हम सिर्फ सिंपल कर्व का ही कंसीडर करके चल रहे हैं, ठीक है। अब आते हैं, अभी अगर ऐसा होता है कि इस तरह से, ठीक है, इस तरह से कोई कर्व है आपका, अभी यहाँ क्या हो रहा है देखिए, ये मान लेते हैं x is equal to A और यहाँ मान लेते हैं ये आपका x is equal to B, ठीक है। बीच में आप देख रहे हैं कि ये क्या हो रहा है, ऊपर से यहां से आने के बाद यहां से ये चेंज हो रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है, ठीक है। तो चलिए कोई दिक्कत नहीं है, मान लेते हैं ये एक्स एक्सिस पर आपको सी पॉइंट पे मिल रहा है, सी पॉइंट पे मीट कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। एक एरिया आप इधर निकाल लीजिए, ठीक है, और दूसरा एरिया हम लोग इधर फाइंड आउट कर लें, ठीक है। अब क्या करें, कुछ नहीं, आप यहां से यहां एक एरिया निकाल लीजिए, ठीक है। ये मान लेते हैं y is equal to f x का कर्व है आपका, ठीक है। तो एक एरिया ऊपर होगा और एक एरिया नीचे होगा, है ना। तो इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे, देखिए इसको हम लोग बोल लेते हैं ए वन और इसको बोल लेते हैं ए टू। कोई दिक्कत नहीं, यहां से एरिया निकालने के लिए आप एक काम कर लीजिए, सबसे पहले आप ए टू सी चलिए, ए से सी तक, ठीक है, ऊपर में है, अपवर्ड है, है ना, एरिया किधर मिल रहा है, एक्स एक्सिस के ऊपर, यानी इधर से हमको पॉजिटिव मिलने वाला है। तो चलिए कोई दिक्कत नहीं, y इंटू डी एक्स, ये डाउनवर्ड गया, कहाँ गया, नीचे, नीचे गया, तो थोड़ा सा माइनस का टेंशन ये दे के जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब सी टू बी चलते हैं, सी टू बी और ये फिर आपका y और डी एक्स, ठीक है। अब क्या करें, कुछ नहीं, अभी अभी आपको यहाँ पर ये बात जो बताया गया है कि डाउनवर्ड है तो इसको प्रोटेक्ट कर लीजिए मोड से, ठीक है, हो गया एरिया। इस तरह से आप यहां से निकाल लीजिएगा, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट, एक और ले लेते हैं, एक और कंडीशन देखते हैं कि ऐसा भी हो सकता है क्या। एक काम करते हैं, हम्म, इसी को मिटाते हैं। अब आ जाइए, अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि सपोज आपके पास कोई इस तरह का एक कर्व, ठीक है, और उसके बाद क्या हो रहा है कि एक आपका यहां से ये लाइन इसको कट कर रहा है, लाइन कट कर रहा है, ठीक है। अब आपको एक तो यहां मान लीजिए, अभी ओरिजिन से पास नहीं कीजिए, ठीक है, इसको ऐसे बोल लीजिए, ठीक है। अभी देखिए क्या हो रहा है, एक्चुअली ये टू में चला जाएगा, मगर फिर भी चलिए इस तरह का क्वेश्चन आपसे आपको मिलने वाला है। तो चलिए मान लेते हैं यहाँ पर एक point x is equal to A है और यहाँ पर दूसरा जो है वो आपका x is equal to B, ठीक है। ये एरिया आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है। अब कैसे करें, एरिया तो आपको दिख रहा है कि यही ये जो कर्व और इस लाइन के बीच में और ये एक्स एक्सिस के बीच में हमको एरिया फाइंड आउट करना है, ये एरिया फाइंड आउट करना है। अब यहाँ से क्या करें, ठीक है, ए से बी डायरेक्ट चली जाए, ए से बी अगर डायरेक्ट जाइएगा तो यहाँ पर परेशानी ये हो गया कि ए से अगर शुरू हो रहा है, ये अभी क्या है, ये आपका एक लाइन है सपोज थोड़ी देर के लिए, क्योंकि हमको लाइन और कर्व का भी देखना है इसलिए ये कंडीशन हम ले रहे हैं ताकि आपको क्लियर हो, ठीक है। ये तो लाइन है, फिर अगर बी की तरफ इधर गए, यहां से इस पोर्शन से अगर आगे बढ़ते हैं तो फिर ये तो कर्व हो जाएगा, तो हम direct x is equal to A to B नहीं जा सकते। तो क्या करें, तो जहां पर दोनों कर्व इंटरसेक्ट कर रहा है यहां पर रुकिए, ठीक है ना, ये जहां पर इंटरसेक्शन हो रहा है, ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है यहां पर रुक जाइए, ठीक है, और मान लीजिए कि ये x is equal to c। तो अब यहां से तो सिंपल हो गया, यहां से जो एरिया बनेगा ये किसके वजह से बन रहा है आपका, लाइन के वजह से, और इधर जो हो रहा है वो कर्व की वजह से, कोई दिक्कत नहीं है, ये तो अब आसानी से फाइंड आउट कर लीजिएगा, है ना। तो यहां से क्या करना होगा, बस आपको यहां से इसको मान लेते हैं ये y is equal to f x है, और इसको मान लीजिए y is equal to g x है, ठीक है, दो अलग अलग कर्व है, ठीक है, सिंपल कर्व ही होगा, ठीक है। अब इसका एरिया अगर हमको फाइंड आउट करना है तो एरिया फाइंड आउट करने के लिए क्या कीजिएगा, देखिए यहां से आप यहां से ए से सी, ए से सी, और इसके लिए जो है आ, y is equal to f x हो जाएगा ना, तो चलिए यहां पर हम लिख देते हैं एफ एक्स और ये डी एक्स, और फिर यहां से c to b, c to b, और इसके लिए ये क्या हो जाएगा जी एक्स और डी एक्स। अब रह गया ये सी, हम लोग कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो देख रहे हैं वो दोनों कर्व का क्या है, इंटरसेक्शन है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, एक लाइन का और एक कर्व का, दोनों वहां पे इंटरसेक्ट कर रहा है, तो आप वो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल लीजिएगा। कैसे निकालिएगा, दोनों को सॉल्व करके, ठीक है। तो इस तरह से आपको वो पॉइंट मिल जाएगा। जैसे ही वो पॉइंट मिला फिर यहाँ से ये, यहाँ से ये, ठीक है। तो ये तो कुछ आपका बेसिक कॉन्सेप्ट हुआ कि हम लोग किस तरह से एरिया फाइंड आउट करेंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये है कि आपको जो कर्व्स गिवन होगा उसका आपको उसको ड्रॉ करने आना चाहिए। यही सबसे इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर का, जो सबसे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका कि वो कर्व आपको ड्रॉ करने आना चाहिए। अगर कर्व ड्रॉ करने आ गया तो फिर कोई परेशानी नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, आप आसानी से एरिया फाइंड आउट कर सकते हैं। बस कर्व को ट्रेस कीजिए और फाइनली जो लिमिट है पुट कीजिए, इंटीग्रेशन पढ़ चुके हैं, आसानी से हो जाएगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट है कर्व। तो चलिए हम लोग अब एक काम करते हैं, यहां से अब हम लोग कोशिश करते हैं, यानी कोशिश क्या, आपको सिखाते हैं, ठीक है ना, किस तरह से हम लोग कर्व को ट्रेस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग लाइन से शुरू करते हैं कि लाइन के बारे में क्या ख्याल है आपका, किस किस तरह का लाइन हो सकता है। तो सबसे पहला हम लोग लाइन लेते हैं इस तरह से, मान लीजिए कि a x plus b y is equal to c, इस तरह से, ठीक है। तो जब भी आपको लाइन ड्रॉ करना हो तो क्या करते हैं, लाइन के लिए आपको दो पॉइंट चाहिए, है ना। दो पॉइंट मिला तो आप लाइन आसानी से ड्रॉ कर सकते हैं। तो यहां से क्या कीजिएगा, इस तरह का जब भी लाइन का इक्वेशन गिवन हो, ठीक है, और आपको लाइन को ड्रॉ करना है, तो यहां से एक्स वाई इस तरह से टेबल बना लीजिए, आपको पॉइंट चाहिए, ठीक है। एक बार क्या कीजिए, एक्स को जीरो कीजिए तो वाई का वैल्यू कुछ मिलेगा, ठीक है, कुछ भी मिलेगा, ठीक है। उसके बाद एक बार y को जीरो कर दीजिए तो x का वैल्यू यहां से मिलेगा, मगर हम लिख नहीं रहे, है ना। इस तरह से आपको मिला, ठीक है, दो पॉइंट्स मिल गया, आप आसानी से उसको ड्रॉ कर सकते हैं। एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है। देखिए कि जैसे मान लीजिए कि यहां से three x plus five y is equal to fifteen है, कितना है, फिफ्टीन है। इसका हमको ड्रॉ करना है, ये लाइन कैसा होगा, एक्स और वाई, ठीक है। अभी अभी बताए क्या कीजिए, एक बार एक्स को जीरो कीजिए, जैसे ही यहाँ एक्स को जीरो कीजिएगा तो five y is equal to fifteen, तो y is equal to fifteen by five, तो यहां से ये किसका वैल्यू कितना मिल जाएगा, थ्री। उसके बाद अब y को जीरो कीजिए, ठीक है ना, y को जीरो कीजिएगा तो three x is equal to fifteen, तो यहां से x is equal to कितना हो जाएगा, फाइव, ठीक है। अगर और भी पढ़े हो आप इलेवेंथ में पढ़े होइएगा इंटरसेप्ट फॉर्म, तो वहां से भी किसी भी लाइन को आप इंटरसेप्ट फॉर्म में कन्वर्ट करके वहां से भी निकाल सकते हैं। आप फिफ्टीन से डिवाइड कर दीजिएगा तो ये x बाई फाइव और ये y by three is equal to one, तो ये एक्स एक्सिस का इंटरसेप्ट हुआ, ये वाई एक्सिस का इंटरसेप्ट हुआ। खैर चलिए, अगर वो याद नहीं रहता है तो हम लोग यहाँ से भी, यही है आपका मेन टेक्निक, इसी को याद रखिएगा, ठीक है। वो याद है तो बहुत बढ़िया है, अच्छी बात है, ठीक है। अब आ जाइए, पहला पॉइंट देखिए जीरो थ्री है ना, मान लेते हैं यहीं पर y का x का जीरो y का थ्री, ठीक है। उसके बाद x का फाइव और y का जीरो, ये आपका फाइव और जीरो हुआ। तो इस तरह से हम लोग यहाँ से आसानी से दो पॉइंट हमको मिल गया, तो आसानी से यहाँ से इस लाइन को हम लोग ट्रेस कर सकते हैं, ड्रा कर सकते हैं, ठीक है। तो एक तो ये हुआ लाइन, ठीक है। अब एक और फॉर्म देख लेते हैं हम लोग लाइन का, ठीक है, क्या है वो। दूसरा देखते हैं, ये y is equal to m x plus c, ठीक है, y is equal to m x plus c, ये भी एक लाइन है, यहां से भी आप इसी प्रोसेस से जा सकते हैं, ठीक है। ये एक बार X को जीरो रखिएगा तो y का वैल्यू c होगा, और एक बार y को जीरो रखिएगा तो x का value minus c by m होगा, ठीक है। या नहीं तो ये किस फॉर्म में है, स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म में, याद रखिएगा, जहां m क्या है, लाइन का स्लोप है, और c क्या है, y इंटरसेप्ट होता है। क्या होता है, y इंटरसेप्ट। तो चलिए अगर ये चीज मालूम है तो इसको भी हम लोग आसानी से ड्रा कर सकते हैं। कैसे, देखिए y intercept c, y intercept c यानी ये y इंटरसेप्ट क्या होता है, ओरिजिन से जो एक्सिस पे डिस्टेंस होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इंटरसेप्ट, ठीक है। और स्लोप क्या होता है, जब भी कोई लाइन x के पॉजिटिव डायरेक्शन से अगर एक एंगल थीटा बनाता है तो जो tan थीटा है वही उसका क्या होता है, स्लोप होता है, ठीक है। तो चलिए यही हुआ आपका लाइन, ठीक है ना, y is equal to m x plus c का, ठीक है, जहां c क्या है, y इंटरसेप्ट है, याद रखिएगा इसको c को क्या बोलेंगे, y इंटरसेप्ट, y इंटरसेप्ट, ठीक है। कोई दिक्कत है ना। अब m और c का वैल्यू चेंज करेगा, जैसे टू एक्स प्लस थ्री दे दिया, यही होगा आपका लाइन का इक्वेशन, लाइन का ग्राफ, ठीक है। अब आइए, अब यहां से एक पॉइंट और, अगर सपोज यहां से, यहां से अगर c आपका जीरो हो जाता है, c जीरो हो जाता है, c जीरो कहने का क्या मतलब कि y इंटरसेप्ट जीरो हो जाता है। अभी ये इंटरसेप्ट y पे c है तो इस यहाँ इस हाइट पे है ये, है ना। अगर ये जीरो हो जा रहा है, ये ला y इंटरसेप्ट अगर जीरो हो जाता है, c जीरो हो जाता है, मतलब ये एक लाइन कहाँ आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा आपका, ठीक है, यानी आपको ओरिजिन से पास कर जाएगा। यानी अगर c जीरो कर देते हैं तो y इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, mx, और y is equal to m x। अब यहां से स्लोप चेंज करते रहिए और अलग अलग इक्वेशन आप लिखते रहिए, y is equal to x, y is equal to two x, y is equal to three x, कुछ भी हो, ठीक है, इस तरह से। तो ये जो लाइन हुआ ये कहा क्या हुआ, ये आपको ओरिजिन से पास करने वाला लाइन हुआ। तो जैसे ही c जीरो हुआ y is equal to m x, तो याद रखिएगा y is equal to x हो, y is equal to two x हो, y is equal to three x हो, है ना, m का वैल्यू चेंज करते जाइएगा, वो सब कहाँ से पास करेगा आपका, ओरिजिन से, y is equal to m x, ठीक है, यही इसका स्लोप होता है, ठीक है ना, x के पॉजिटिव डायरेक्शन से। अगर स्लोप निगेटिव हो गया तो बस आपका ये हो जाएगा y is equal to minus m x के लिए।
ठीक है, y is equal to minus m x के, ठीक है, कोई दिक्कत? ये हुआ आपका लाइन का इक्वेशन, ठीक है। तो और भी हो सकता है, अगर c नेगेटिव हो गया तो ये जो लाइन है अब थोड़ा नीचे शिफ्ट हो जाएगा, यहाँ कहीं इस तरह से नीचे शिफ्ट हो जाएगा, तो याद रखिएगा, ठीक है, ये आपका लाइन हो जाएगा। तो ये लाइन का कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हुआ। अब लाइन के बाद हम लोग चलते हैं सर्कल पे, ठीक है ना। सर्कल का में भी क्या स्टैंडर्ड फॉर्म ही हमको देखना है, ठीक है। तो आ जाइए सर्कल लेते हैं, सर्कल, ठीक है, क्या होता है इसका equation, y square x square plus y square is equal to a square. ये सर्कल का इक्वेशन है, ठीक है, जिसका यहां से सेंटर जो होता है, क्या होता है, सेंटर जो होता है वो आपका जीरो जीरो होता है, और जो यहां से रेडियस होता है, रेडियस जो होता है वो क्या होता है, ए, ठीक है ना। सेंटर, सेंटर जीरो जीरो और रेडियस कितना होता है, ए होता है। जीरो जीरो कहने का मतलब centre at origin, centre at origin, ठीक है। अब आ जाइए, अब एक चीज देखिए कि यहां से कि अगर x पे स्क्वायर, जब आप कर्व ट्रेस करने जा रहे हैं तो याद रखिएगा कि अगर x पे स्क्वायर दिख रहा है तो ये जो होगा सिमेट्री होगा, सिमेट्री अबाउट y axis, किसके सिमेट्री होगा, y axis के सिमेट्री होगा, ठीक है। अब अगर y पे स्क्वायर अगर दिख रहा हो तो ये आपको हो जाएगा symmetry, symmetry about x axis, ठीक है। यानी x पे और y पे अगर पावर इवन दिख रहा है, यानी x पे पावर अगर इवन है तो y के अबाउट सिमेट्री होगा, और y पे अगर इवन है तो x के अबाउट होगा, अगर ऑड होता है तो ओरिजिन के अबाउट सिमेट्री होता है, याद रखिए, ठीक है। तो चलिए यहां से देखते हैं, x square plus y square is equal to a square, तो दो x पे भी स्क्वायर है और y पे भी स्क्वायर है, तो क्या हो जाएगा, ये दोनों एक्सिस के अबाउट क्या होगा, सिमेट्री होगा, ठीक है। तो यही आपका सर्कल का, हम लोग सर्कल का आपका कर्व हुआ, ठीक है। अब आ जाइए, अब इस चीज को नोट कर लीजिए। अब एक चीज और देखते हैं यहां से, यहां तो सेंटर जीरो जीरो, अगर सपोज यहां से अगर इसका सेंटर अल्फा बीटा हो जाता है तो अल्फा बीटा होगा, देख लेते हैं, ठीक है ना। एक अल्फा बीटा होता है तो उसका जो इक्वेशन होता है x माइनस अल्फा का स्क्वायर वाई माइनस बीटा का स्क्वायर is equal to radius का स्क्वायर, ठीक है। अब यहां से क्या हो जाएगा देखिए, अल्फा बीटा आ गया, ठीक है। तो ये यहाँ कहीं होगा, ठीक है, ये सेंटर इसका क्या है, अल्फा बीटा है, ठीक है। अब देखिए ये आपका बीटा हो जाएगा और ये अल्फा हो जाएगा, तो ये सेंटर जो होगा अल्फा बीटा होगा। मगर अभी ये और ये दोनों क्या है आपका, रेडियस है, तो इस केस में रेडियस हम क्या माने हैं, ए है, तो ये भी ए हो जाएगा और ये भी ए हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे ही अल्फा और बीटा को जीरो कीजिएगा वो पहला वाला आपको इक्वेशन मिल जाएगा, है ना। अब आ जाइए, यानी कहने का मतलब यहां से कि अगर सेंटर अगर आपका ए ए हो गया यहां से, ठीक है। अब इस चीज को हटा लीजिए, तो क्या हो जाएगा यहां से देखिए, यहां से ये आपका अगर इस तरह से सर्कल आपको दिख रहा है कि x minus a y minus a का स्क्वायर, यही आपका क्या हो जाएगा, सर्कल का ग्राफ, ठीक है। अब इसी में चेंज करते रहिए, इधर आएगा, अभी यहाँ सेंटर क्या है, ए ए, इधर में सेंटर आएगा तो क्या होगा, माइनस ए और ए होगा, तो इस केस में सर्कल आपका ऐसा हो जाएगा। फिर यहाँ आएगा, यहाँ आएगा, यहाँ पर आपका माइनस ए और माइनस ए हो जाएगा, यहाँ आपका ए और माइनस ए हो जाएगा, ठीक है। अब आ जाइए, फिर अगर मान लीजिए कि सर्कल ओरिजिन से पास कर रहा है और उसका सेंटर अगर एक्स एक्सिस पे लाई कर रहा है, ठीक है, ओरिजिन से पास कर रहा है, सेंटर एक्स एक्सिस पे लाई कर रहा है, तो ये आपका ए जीरो हो जाएगा, ठीक है, ए जीरो हो जाएगा। या ऐसा भी बोले वाई एक्सिस को टच कर रहा है, तो एक्चुअली हमको यहाँ से इसका कर्व का इक्वेशन क्या होगा वो देखना है कि x माइनस ए का स्क्वायर प्लस वाई का square is equal to a square, ये आपका रेडियस। तो यहाँ से ये जो इक्वेशन कर्व होगा, सर्कल जो होगा ऐसा होगा और उसका ग्राफ ऐसा होगा, ठीक है। अगर सपोज आपको ऐसा दे रहा है कि x माइनस एक्स का square plus y minus a का square is equal to a square, तो इस केस में जो सर्कल हो जाएगा आपका ऐसा हो जाएगा, जिसका सेंटर कहाँ हो जाएगा, वाई एक्सिस पे, और वो ओरिजिन से पास कर रहा होगा और एक्स एक्सिस को टच कर रहा होगा, ठीक है। तो बस यही है थोड़ा सा बेसिक आप, आपका सर्कल से, ठीक है। अब सर्कल के बाद हम लोग चलते हैं पैराबोला पे। पैराबोला क्या बोला, ठीक है, पैराबोला, हाँ खूब बोला। आते हैं, देखते हैं यहाँ से। सबसे पहला जो इसका जो स्टैंडर्ड फॉर्म है y square is equal to four a x, एक ये होगा। दूसरा y square is equal to minus four a x होगा। एक और हो जाएगा आपका क्या, x square is equal to four a y, ठीक है ना। और फिर हो जाएगा x square is equal to minus four a y.
ठीक है, चार है, देखते हैं वन बाई वन इसका। ठीक है, अभी अभी आपको बताया गया कि जब y पे स्क्वायर हो तो वो किसके अबाउट सिमेट्री होगा, x के अबाउट। तो चलिए ऐसा हुआ ये, ठीक है, इसका वर्टेक्स जो है ओरिजिन पे, ठीक है, वर्टेक्स कहाँ है, ओरिजिन पे है, और इसका जो फोकस होगा, फोकस जो होगा वो x एक्सिस पर होगा और इसको ए जीरो से डिनोट करेंगे। ठीक है, इसमें एक चीज और आता है, एक क्वेश्चन मिलेगा आपको लेटस रेक्टम के बारे में। तो एक ऐसा लाइन जो फोकस से पास करता हो और एक्सिस पे क्या हो, परपेंडिकुलर, एक्सिस पे परपेंडिकुलर हो, तो इस लाइन को हम लोग बोलते हैं लेटस रेक्टम, लेटस रेक्टम। और इसका लेंथ जो होता है इसको एल बोल दीजिए और इसको एल डैश, तो इसका जो एल एल डैश जो होगा वो फोर ए के बराबर होगा। ठीक है, बस यही है, ज्यादा इंफॉर्मेशन की जरूरत नहीं है, बस कर्व आना चाहिए आपको। ठीक है, अब यहां से वाई स्क्वायर, अभी देखिए माइनस लग गया, माइनस लग गया तो ये इधर घूम जाएगा। ठीक है, ये आपका क्या हो जाएगा वर्टेक्स, और फोकस आपका यहाँ आ जाएगा माइनस ए और जीरो पे। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं आगे, x square is equal to four a y. अब एक्स पे स्क्वायर है ना, एक्स पे स्क्वायर है, तो अब क्या हो जाएगा यहाँ से ये वाई के अबाउट सिमेट्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सिमेट्री अबाउट वाई एक्सिस। ठीक है, तो यहां से x square is equal to four a y. ठीक है, तो कर लीजिए वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्री। सिमेट्री कहने का मतलब कि जितना इधर होगा उतना इधर होगा, जितना ऊपर उतना नीचे। ठीक है, ये आपका वाई और ये एक्स, ये आपका वर्टेक्स हो गया और इसका जो फोकस हो जाएगा वाई एक्सिस पर, जो कि जीरो कॉमा ए हो जाएगा। ठीक है, देखिए क्या हो जाएगा फिर नेक्स्ट। अब क्या है, x square is equal to minus four a y है, तो इस केस में जो आपका हो जाएगा वो नीचे की तरफ हो जाएगा, इसका फोकस यहाँ हो जाएगा जीरो कॉमा माइनस ए और वर्टेक्स यहाँ। ठीक है, चलिए इसको नोट कर लीजिए। अब यहाँ से कुछ और हम लोग देखने वाले हैं इसी में। ठीक है, कि देखिए क्या है कि अगर ऐसा हो जाता है कि यहां से कि y square is equal to four a, अब x में कुछ आपको ऐड कर ले रहा है अल्फा, तब क्या होगा। ठीक है, और उसके बाद तो चलिए पहले इसी का ड्रा कर लेते हैं, फिर आगे देखते हैं। ये सब समझ गए हैं, इसको हटा देते हैं। ठीक है, अब आते हैं, तो देखिए x में अगर प्लस अल्फा हो रहा है तो एक काम कीजिए, इसको आप थोड़ी देर के लिए जीरो के बराबर कीजिए, तो x बराबर माइनस अल्फा, ये माइनस अल्फा किधर जाएगा, left, minus alpha left shift करेगा। तो देख लीजिए अभी जो ये आपका पैराबोला है कि y square is equal to four a x है ना, अगर x में हम प्लस अल्फा ऐड कर लेते हैं तो एक काम कीजिएगा, आप इसको यहां ड्रा कर लेते हैं, ठीक है। आप इस कर्व को अल्फा यूनिट, अल्फा यूनिट क्या करना है, लेफ्ट शिफ्ट कर लीजिएगा यहां से इस तरह, ठीक है। जहां इसका वर्टेक्स जो हो जाएगा, ये जो वर्टेक्स हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, माइनस अल्फा और जीरो, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं ना। अब आ जाते हैं, अगर यहीं से अगर मान लीजिए, चलिए इसी में हम उसका भी कर देते हैं, किसका, उसके लिए कलर चेंज कर लेते हैं, प्लस किए तो प्लस के लिए ये रहा, अगर माइनस करते हैं, यहां अगर हम माइनस करते हैं तो x माइनस अल्फा हो रहा है ना, तो ये क्या हो जाएगा, जीरो के बराबर करेंगे x प्लस अल्फा, तो अल्फा यूनिट ये आपका इधर शिफ्ट हो जाएगा, यहां से अल्फा यूनिट ये आगे शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अब जो इसका वर्टेक्स हो जाएगा alpha comma alpha comma zero, ठीक है। माइनस के लिए ये पिंक कलर है, देख लीजिएगा, तो ये हो जाएगा आपका कर्व। सेम कंडीशन आप यहां भी लगा दीजिए, अगर y प्लस अल्फा होता है तो आप इसको नीचे शिफ्ट कीजिए, y माइनस होता है तो ऐसा कर लीजिए। ये जो हो गया आपका x square is equal to four a y plus alpha, और ये जो हो जाएगा आपका x square is equal to four a y minus alpha के लिए, ठीक है। कोई दिक्कत, नोट कर लीजिए। अब एक चीज और देख लेते हैं यहां से, क्या कि अगर इस तरह से दे रहा है कि y is equal to x square plus c ले लेते हैं, क्या ले लेते हैं, x square plus c। x पे स्क्वायर है ना, x पे क्या है, स्क्वायर है, तो सबसे पहले y is equal to x square का ड्रा कर लीजिए, किसके लिए, y is equal to x square, तो ये हो जाएगा y is equal to x square, ठीक है ना। अब क्या है, इसमें प्लस सी करना है, ठीक है। तो ये आपका एक्चुअली नहीं हुआ, ये सिर्फ हुआ y square is equal to, sorry y is equal to x square के लिए हुआ, y is equal to एक्स स्क्वायर के लिए, ठीक है। अब इसमें प्लस सी ऐड कर देना है, तो यही आपका हो जाएगा प्लस सी के लिए कि ये आपका y is equal to x square plus c. Same condition आप यहाँ भी लगा लीजिएगा, ठीक है। जितना यूनिट ऐड करते जाएंगे c का वैल्यू चेंज करते जाइएगा, आगे नीचे जैसे ही c जीरो होगा फिर कहाँ आ जाएगा, वापस ये ओरिजिन पे आ जाएगा। वन होगा तो वन यूनिट ऊपर कीजिए, है ना, माइनस वन होगा माइनस वन यूनिट नीचे कीजिए। कॉन्सेप्ट क्लियर है, है ना, बात समझ में आ गई? तो चलिए, तो ये रहा आपका पैराबोला। अब थोड़ा सा इलिप्स क्या बोला उसको भी हम लोग देख लेते हैं। अरे क्वेश्चन आ गया, नहीं अभी थोड़ा सा स्पेस चाहिए हमको, ठीक है। तो चलिए इसी को हम साफ करते हैं। अब आते हैं इलिप्स पे, ठीक है। थोड़ा सा इलिप्स का भी देख लीजिए, इलिप्स क्या बोलता है, ठीक है। इसका जो स्टैंडर्ड इक्वेशन होता है वो होता है x square by a square और ये y square by b square is equal to one, जहां ए ग्रेटर देन बी होता है, ठीक है। ए क्या कहलाता है, सेमी मेजर एक्सिस, और वाई सेमी माइनर एक्सिस, ठीक है। यहां भी दोनों पे क्या है, स्क्वायर है, तो ये क्या होगा, दोनों एक्सिस के अबाउट सिमेट्री होगा, ठीक है। चलिए ये आपका एक्स और ये आपका वाई। अब आते हैं, देखिए तो ड्रॉ कर लेते हैं। हाँ सर्कल लाइन बन रहा है, ठीक है, यह ठीक है। आ, इधर थोड़ा कम हो गया, थोड़ा ज्यादा हो गया, कोई दिक्कत नहीं, इलिप्स ऐसा ही होता है, ठीक है। <laughs> ठीक है, चलिए तो एक काम करते हैं, अगर थोड़ा सा अगर अलग टाइप से दिख रहा है तो इसको भी सुधार ही लेते हैं। ये हम एक्सिस को ही थोड़ा शिफ्ट कर लेते हैं इधर वाई को, तो बीचों बीच हो जाएगा ये, ठीक है। चलिए तो देखिए क्या हो जाएगा यहाँ से। हाँ अब ठीक हुआ, अब बंटवारा चारों साइड का बराबर है। यही हुआ आपका इलिप्स, जिसका ये सेंटर जो है वो कहाँ होगा, ओरिजिन पे होगा, ये सेंटर कहलाएगा। ये फोकस वन होगा जो कि ए ई जीरो होता है, और दूसरा फोकस है ना ये एफ टू जो माइनस ए ई और जीरो होता है, ठीक है। अब आ जाइए और क्या वर्टेक्स की बात कर लेते हैं। इसका जो वर्टेक्स होता है, ऐसे ये सब क्वेश्चन में यूज होगा नहीं, फिर भी इसके बारे में जान लीजिए क्या हो जाएगा, ये माइनस ए और जीरो, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद और क्या, हाँ ये चीज जान लीजिए, ये मेजर एक्सिस कहलाता है जिसका लेंथ टू ए होता है। तो यहां से यहां जो लेंथ होगा वो ए होगा, जो कि आपका सेमी मेजर एक्सिस कहलाएगा। फिर यहां से लेके यहां तक का लेंथ टू बी होगा, जो कि माइनर एक्सिस कहलाएगा। और फिर यहां से यहां तक का जो लेंथ होगा वो बी होगा, ठीक है, जो कि आपका सेमी माइनर एक्सिस कहलाएगा। और भी कुछ बस इलिप्स में इतना ही जान के रखिए, इतना ही से काम आपका हो जाएगा, ठीक है। और, और एक और इलिप्स देख लेते हैं, है ना, इसका axis along the X axis हो जाएगा, ठीक है ना। अभी जो इस इलिप्स का हम लोग एक्सिस लेके चलेंगे वो क्या है, एक्स एक्सिस, ये याद रखिएगा, ठीक है ना। ये एक्सिस हुआ आपका इलिप्स का, ठीक है। अब आ जाइए, अब अगर ऐसा होता है कि X square by B square अब plus Y square by A square, ऐसा ही रखते हैं ताकि ये सब इंफॉर्मेशन चेंज ना हो। यहाँ भी लिख सकते थे ए स्क्वायर और वहाँ बी स्क्वायर, और वहाँ लिखना पड़ता कि अभी इस केस में हम लिखेंगे कि ए ग्रेटर देन बी। अगर यहाँ ए रखते और यहाँ बी रखते तो हम लोग केस लेते कि बी जो है वो ग्रेटर देन ए है। तो चलिए भावनाओं को समझिए, ठीक है। अभी क्या हो गया, अब वाई के नीचे में आपका मेजर एक्सिस आ गया है, ठीक है, यानी उसमें जो है आपका मेजर एक्सिस जो है वाई एक्सिस के अलोंग हो जाएगा। तो इस केस में अभी जो ऐसा था वो ऐसा हो जाएगा, ठीक है। तो अभी जो आपका इलिप्स हो जाएगा कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके का हो जाएगा, ठीक है। यहां से ये एक्स और ये आपका वाई, ठीक है। अभी इसका जो सेंटर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, जीरो जीरो, ठीक है। ये आपका क्या हो जाएगा, वर्टेक्स हो जाएगा, है ना। अगर यहां पर ए रखते और इधर बी रखते तो ये बी हो जाता, ठीक है ना। नहीं समझ रहे हैं ना, जैसे अभी यहां था मेजर एक्सिस के अलोंग ए जीरो था, तो इसी चीज के लिए कि चेंज ना करना पड़े हम ऐसा कर, यही चेंज कर दिए, ठीक है। पढ़े होइएगा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में ये सब ठीक ठाक से, है ना। यहाँ आ जाइए, ये क्या हो जाएगा, एक माइनस ए जी, इधर आपका हो जाएगा ये माइनर एक्सिस, और ये क्या हो जाएगा बी कॉमा जीरो, और इधर minus B comma zero. Focus यहाँ और यहाँ हो जाएगा, ठीक है। फोकस क्या हो जाएगा फिर से आपका ये जीरो और कॉमा ए ई और यहाँ zero comma minus A E, ठीक है। तो इस तरह से लाइन हो गया आपका, सर्कल हो गया, पैराबोला हो गया, इलिप्स भी हो गया, और, और, और कुछ छूट रहा है क्या बेसिक? हाँ, एक चीज थोड़ा सा मोड के बारे में जान लेते हैं, ठीक है, नोट कर लीजिए इसको, ठीक है।
आगे मेरे पास ब्लैंक स्लाइड नहीं है, यहीं पर यूज करेंगे, ठीक है। देखिए आप अब एक थोड़ा सा देख लेते हैं, ये y is equal to mod x, इसका क्या होगा आपको मालूम है, ये आपका पॉजिटिव होगा कब, जब x जीरो से बड़ा हो, और ये माइनस x होता है कब, जब x जीरो से छोटा, ठीक है। तो अभी अभी हम लोग देखें ना y is equal to x, और अभी क्या हो गया, लाइन हो गया आपका y is equal to x और y is equal to minus x। कहने का मतलब कि कहां से हम इसको पास करा दें, ओरिजिन से, ठीक है, ठीक है, बस ऊपर ही रखना है इसको, मोड है ना, ऊपर ही रखिए ऐसे, ठीक है। ये आपका हो जाएगा y is equal to x और यहां से ये y is equal to minus x, ठीक है। अब चलिए, अब यहां पर एक चीज और देख लेते हैं, क्या कि अगर सपोज ऐसा आता है कि फिर y is equal to mod में x प्लस ए आता है, अभी अभी जो हम लोग पैराबोला में देखें, ठीक है, या फिर y is equal to mod में x माइनस ए आता हो, ठीक है। क्या बोले थे वहां पे, इसको जीरो के बराबर करो तो यहां से माइनस ए होगा, यानी माइनस ए आपका यहां आएगा कहीं, है ना, माइनस ए और जीरो। और अभी जो ग्राफ हो जाएगा ये ए यूनिट्स इसको शिफ्ट कर लेंगे ऐसे और ऐसे, ठीक है। तो ये हो गया आपका, ये चलिए समझ लीजिए ये किसका है आपका y is equal to ये x प्लस ए का हो गया ग्राफ, है ना, यानी उधर वाला माइनस होगा इधर वाला प्लस होगा, ठीक है। अब आ जाइए, अब इसी में अब माइनस वाला को देख लेते हैं, ठीक है। हम्म, कलर कौन सा ले, व्हाइट लेते हैं, ठीक है। चलिए अब यहां से अगर इसको जीरो के बराबर करते हैं तो x का वैल्यू क्या मिलेगा आपको, a मिलेगा। क्या मिलेगा, a। तो a यूनिट आप यहाँ इधर से आप a यूनिट इधर गए थे ना, अब a यूनिट इधर शिफ्ट हो जाइए, ठीक है। a यूनिट लेफ्ट और राइट बस आपको शिफ्ट करना है। तो अभी जो आपका कर्व हो जाएगा ये और ये, ठीक है। अब जो जिस कलर से लिख रहे हैं उसी को रखते हैं। चलिए ये व्हाइट वाले के लिए, ठीक है ना, ये क्या है, y is equal to ये x माइनस ए के लिए, ये व्हाइट वाला, ये जो आपका सेफ्रॉन है, है ना, ये आपका इसके लिए हो गया, ठीक है, इसके लिए, ठीक है ना, और ग्रीन जो है आपका ये इसके लिए, ठीक है। तिरंगा बन गया ना अपना, तीनों कलर आ गया इसमें, अच्छी बात, ठीक है। याद रखिएगा, बस यही कुछ बेसिक आपका कॉन्सेप्ट है ग्राफ ड्रा करने के लिए, याद रखिए। यहीं से आपका बोर्ड का तो काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। क्या बोल रहा है इसमें पहला क्वेश्चन कि find the area of the region bounded by the curve y square is equal to x and the line x is equal to 1, x is equal to 4 and x axis in the first quadrant, ठीक है। चलिए देखिए y square is equal to x क्या है, ये एक पैराबोला है। तो चलिए सबसे पहले हम एक पैराबोला ड्रॉ कर लेते हैं। Y पे स्क्वायर है तो x एक्सिस के अबाउट क्या होगा, वो सिमेट्री होगा, ठीक है ना, x के अबाउट इसका सिमेट्री होगा। तो इस तरह से सबसे पहले एक पैराबोला आप ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है। ये आपका पैराबोला हो गया। उसके बाद बोल रहा है लाइन जो बोल रहा है x is equal to one, x is equal to one मान लेते हैं, यही आपका x is equal to one. उसके बाद x is equal to four, x is equal to four है ना, x is equal to four जो लाइन हुआ या x is equal to one, वो एक ऐसा लाइन होगा जो पैरेलल टू y एक्सिस हो, ठीक है। अब आ जाइए, तो यही रहा आपका, ठीक है। और बोला है फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपका एरिया क्या होगा, सिर्फ यही होगा, ठीक है। अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट नहीं बोलता तो ये पूरा एरिया हम लोग को फाइंड आउट करना होता। इसके लिए क्या करते, यहां से यहां तक का एरिया निकाल के उसको डबल कर देते, ठीक है। अभी फिलहाल आपको सिर्फ इतना ही एरिया फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो चलिए देखिए यहां से क्या हो जाएगा, area of required region, area क्या हो जाएगा, देखिए यहां से अभी ये जो लिमिट है क्या है, x है ना, x is equal to one से फोर। जब ऐसा हो तो हम लोग क्या करते हैं, y इंटू डी एक्स करते हैं। क्या करते हैं, y इंटू डी एक्स, ठीक है। अभी आ जाइए, एक काम कीजिए, पहले सबसे पहले लिख लीजिए यहां से जो गिवन कर्व है, गिवन क्या है, y square is equal to x है, है ना। उसके बाद फिर आपका x is equal to one है, x is equal to four है एंड x एक्सिस भी है, ठीक है, x एक्सिस और फिर फर्स्ट क्वाड्रेंट, ठीक है। तो चलिए क्या हो जाएगा यहां से, ये जो एरिया हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, one two four, one two four, उसके बाद फिर y इंटू डी एक्स। अब देखिए यहां से y क्या हो जाएगा आपका, यहां से जब y निकालिएगा तो y आपका ये रूट x, ठीक है। तो चलिए यहां पर हम रख लेते हैं वन टू फोर, y के जगह पे रूट एक्स और ये dx, ये वन टू फोर, ये आपका हो जाएगा x का पावर वन बाई टू और ये dx। फिर इंटीग्रेट कर लीजिए तो ये x का पावर ये थ्री बाई टू और बाई में थ्री बाई टू और कहाँ से कहाँ वन टू फोर, ठीक है। <clears throat> अब आ जाइए, ये टू बाई थ्री बाहर आ जाएगा, यहाँ से अपर लिमिट डालिए। देखिए अपर लिमिट यहाँ पे फोर डालेंगे तो फोर का पावर यहाँ से थ्री बाई टू हो जाएगा और यहाँ से माइनस लोअर लिमिट डालेंगे तो वन, वन का पावर थ्री बाई टू वन ही हो जाएगा, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है, बस उसको कैलकुलेट करना है आपको, ठीक है। अब आ जाइए, अब इसको कैसे सॉल्व करें। देखिए फोर को आप क्या लिख सकते हैं, टू का स्क्वायर है ना, और इसका पावर थ्री बाई टू, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा आपके पास टू क्यू, और टू क्यू का वैल्यू क्या हो जाएगा यहाँ से एट, तो ये आपका हो जाएगा टू बाई थ्री और ये <clears throat> एट माइनस वन यानी कितना सेवन, यानी यहाँ से ये आपका हो जाएगा fourteen by three square unit, ठीक है। अब आइए एक चीज और कि अब इसको, इसका नेमिंग भी कर सकते हैं ए बी सी डी, ठीक है। तो आप ऐसा भी लिख सकते थे एरिया ऑफ द रीजन, ऐसा भी लिख सकते थे यहाँ इसको एरिया ऑफ रीजन कौन सा है वो आपका ए बी सी डी, और वापस से हम लोग फिर ए लिख देंगे, क्लोज कर देंगे उसको, ठीक है। ऐसा भी लिख सकते हैं, ऐसा भी लिख के एरिया फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। देख लीजिए आसान सा क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका। बोल रहा है find the area enclosed by the circle. एक सर्कल गिवन है, इससे आपको एरिया फाइंड आउट करना है। तो चलिए देख लेते हैं क्या है। यही आपका सर्कल हुआ, ठीक है। दोनों पे एक्स पे भी स्क्वायर है और वाई पे भी स्क्वायर है, मतलब दोनों एक्सिस के अबाउट ये क्या होगा, सिमेट्री होगा, ठीक है ना। इसका जो सिमेट्री होगा दोनों एक्सिस के अबाउट, यानी जितना ऊपर होगा उतना नीचे ही होगा, जितना राइट होगा उतना लेफ्ट होगा, ठीक है। कहने का मतलब ये जो पोर्शन है, है ना, देख रहे हैं यहाँ से चार पार्ट में बट रहा है, ये, ये, ये और ये, चारों क्या होगा, इक्वल होगा, चारों जो पोर्शन है आपका वो इक्वल होगा। अब इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहां से देखिए ये आपका ओरिजिन हो गया, ये रेडियस जो है यहाँ से यहाँ ये क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो ये जो इसका जो कोऑर्डिनेट हो जाएगा आपका ए जीरो, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक ही पोर्शन में, एक ही पोर्शन का इसका ही सिर्फ हम लोग एरिया फाइंड आउट कर लेते हैं और उसके बाद चार से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये टोटल एरिया ऑफ सर्कल आपको दे देगा। क्यों क्यों क्योंकि ये चारों जो है इक्वल ही है। तो यही काम करते हैं, सिर्फ एक क्वार्टर सर्कल का हम लोग एरिया फाइंड आउट कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ क्या है, जीरो और ये आपका ए, यानी यहाँ पर x का वैल्यू a है और यहाँ x जीरो है। आप इधर भी ले सकते हैं, y के अलोंग भी ले सकते हैं, ठीक है। अगर x के अलोंग लेते हैं तो क्या करना पड़ेगा, y d x zero to a, है ना, अगर y के अलोंग लेते हैं तो क्या हो जाएगा, जीरो टू ए, इधर भी रेडियस जो होगा वो ए ही होगा ना, है ना, रेडियस तो इक्वल ही होगा, ठीक है। तो अगर y के अलोंग लेते हैं तो यहाँ से क्या करना पड़ेगा, x इंटू डी वाई। अब ये y और x हम लोग यहाँ से निकालते हैं, ठीक है। तो चलिए यही कहानी है, क्या करना है अब ये सब बताने की जरूरत नहीं है, बस आप डायरेक्ट हम लोग लिखेंगे कि ये एरिया होता है, ये dx है, है ना, ये सब बताने की जरूरत अब नहीं, ये सब हम, हम लोग स्टार्टिंग में ही सीख चुके हैं। तो अब यहाँ से हम लोग डायरेक्ट एरिया पे आते हैं कि किस तरह से लिखेंगे। गिवन क्या है आपका, x square plus y square is equal to a square, ठीक है। आप इसको यूज करना चाहते हैं या फिर इसको, ठीक है ना, वो आप पे डिपेंड करता है। तो चलिए यहाँ से हम यही लेते हैं जीरो टू ए, तो हम एक्स वाला ले रहे हैं। तो यहाँ से जो एरिया हो जाएगा, एरिया इसका नेमिंग कर दीजिए, ओ इसको ए बोल लीजिए, बी बोल लीजिए, ठीक है ना। तो एरिया ऑफ रीजन, ठीक है, area of region, area of portion क्या है वो, O A B O, O A B O क्या हो जाएगा, देखिए एक्स एक्सिस के अलोंग ले रहे हैं हम, ठीक है ना, zero to A, zero to A, और क्या कर लेंगे वाई डी एक्स, क्या कर लेंगे वाई डी एक्स, ठीक है। अगर वाई के अलोंग करते तो एक्स इंटू डी वाई, ठीक है। तो क्या हो जाएगा देखिए यहाँ से वाई, अब वाई क्या होगा, ठीक है, तो वाई देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से y square is equal to क्या हो जाएगा, a square minus x square. तो यहाँ से जो y हो जाएगा ये रूट में आपका a square minus x square हो जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ से फिर देखिए ये zero to a y, y क्या आया आपका रूट में a square minus x square into d x, ठीक है। अब ये इसका इंटीग्रेशन क्या होता है, अब इंपॉर्टेंट यही है, ये आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। यहाँ तक तो जो कर्व ट्रेस करना, फिर किस तरह से हम लोग उसका एरिया लेते हैं, यहाँ तक तो चलिए ठीक है। अब मामला यहीं पे है, ठीक है, कि अब इसका जो इंटीग्रेशन होता है वो क्या होता है ये मालूम होना चाहिए, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो चलिए देखिए क्या हो जाएगा यहाँ से, रूट में क्या है आपका, क्या होता है इसका x, ये a square minus x square by two और प्लस यहाँ से ये आपका हो जाता है साइन इनवर्स और एक्स बाई ए, और कहाँ से कहाँ, और a square by two b होता है जीरो टू ए, ठीक है। यही होता है ये जो आपका इंटीग्रल गिवन है इसका इंटीग्रेशन, ठीक है। चलिए अब अपर लिमिट और लोअर लिमिट डालिए यहाँ से और इसको सॉल्व कर लीजिए। देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, जब अपर लिमिट आप डालेंगे यहाँ से ए डालिएगा तो देखिए क्या हो जाएगा, जैसे ही यहाँ ए रखेंगे a square minus a square, ये वाला पार्ट क्या हो गया आपका जीरो हो गया। अब यहाँ आते हैं तो ये तो आपका जीरो हो गया, प्लस यहाँ ए रखेंगे तो ए बाई ए कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो यहाँ से ये ए स्क्वायर बाई टू और क्या बचेगा आपके पास, साइन इनवर्स वन। ये हम लोग अपर लिमिट डाल चुके हैं, ठीक है। अब आते हैं माइनस लोअर लिमिट पे, जीरो रखते हैं। देखिए जीरो यहाँ एक्स इंटू में है, ठीक है। जैसे ही एक्स का वैल्यू यहाँ जीरो रखिएगा ये वाला पोर्शन जीरो हो जाएगा। फिर यहाँ आ जाइए, यहाँ भी एक्स है, यहाँ जीरो रखेंगे तो साइन इनवर्स जीरो बचेगा। यानी यहाँ से आपको क्या मिल रहा है, साइन इनवर्स जीरो जीरो ही होता है, लिखिए ना जीरो, ठीक है। अब आ जाइए यहाँ से, ये आपका हो जाएगा ए स्क्वायर बाई टू और ये साइन इनवर्स वन जो होता है वो क्या होता है, पाई बाई टू, है ना। साइन नाइन्टी का वैल्यू वन होता है तो साइन इनवर्स वन जो होगा वो पाई बाई टू हो जाएगा। तो यहाँ से ये आपका हो जाएगा pi a square by four, जो कि एक सही रिजल्ट है, है ना। आपको मालूम है ना सर्कल का एरिया कितना होता है, पाई इंटू रेडियस का स्क्वायर है। तो यहाँ रेडियस ए है तो ए स्क्वायर है। हम लोग क्या किए थे, क्वार्टर का निकाले थे कि क्वार्टर सर्कल का, तो देखिए बाई फोर आ रहा है ना, इसलिए टोटल एरिया जो हो जाएगा देयरफॉर जो आपका जो सर्कल गिवन था उसका एरिया हो जाएगा, एरिया ऑफ सर्कल जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा बोलिए, उसको चार से मल्टीप्लाई कर लीजिए, है ना, एक दो तीन और ये चार पार्ट है ना, चार से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो फोर इंटू ये आपका pi a square by four, यहाँ से ये हो जाएगा आपका पाई ए स्क्वायर और ये हो जाएगा स्क्वायर यूनिट, ठीक है। स्क्वायर यूनिट लिख दीजिएगा, ठीक है। आ, हाँ इसमें भी लिखा हुआ है स्क्वायर यूनिट। चलिए तो ये था आपका सर्कल का, ठीक है। अब आ जाइए, अब यहीं पे अगर मान लीजिए कि x square plus y square is equal to sixteen देता है, क्या देता है सिक्सटीन, तो आप इसको क्या कर लीजिएगा फोर का स्क्वायर, तो यहाँ से जो रेडियस हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका फोर हो जाएगा, ठीक है। तो ये रहा आपका सर्कल का, ठीक है। अब चलिए अब यहीं पर एक चीज और देखते हैं हम लोग, अब अगर सपोज इलिप्स दे देता आपको, ठीक है, उसका भी कैलकुलेशन सेम ही है, इसलिए हम यहीं पर उसको भी बता देते हैं। देखिए कि अगर इलिप्स दिए रहता कि x square by a square plus y square by b square is equal to one, ऐसा रहता, ठीक है, जहां ए जो है बी से बड़ा है, ठीक है, उसके लिए है। तो क्या करते, देखिए क्या हो जाएगा यहां से, ये फिगर तो इलिप्स का ऐसा ही बनेगा, सारा कैलकुलेशन ऐसा ही है, ठीक है, सिर्फ y जो होगा वो क्या होगा वो देख लीजिए यहाँ से। यहाँ से फिर आप y, y dx कीजिएगा, जब ये करेंगे हम, ठीक है, तो क्या होगा देखिए, ये आपका y square by b square is equal to one minus x square by a square. यहाँ से एलसीएम ले लीजिए, क्या हो जाएगा ए स्क्वायर, ये आपका a square minus x square हो जाएगा, ठीक है। तो यहां से जो वाई स्क्वायर होगा वो क्या हो जाएगा, वाई स्क्वायर जो हो जाएगा यहां से ये बी से इंटू हो जाएगा, तो b square by a square और इधर में आपका a square minus x square, ठीक है। इधर से स्क्वायर हटाइएगा तो इधर में रूट आ जाएगा आपका, तो ये y और ये b बाई ए और ये रूट में a square minus x square, ठीक है। तो क्या होगा, सिर्फ यहाँ पे b by a, b by a बाहर में आएगा आपको, ठीक है ना, यहाँ भी b बाई ए, यानी कहने का मतलब सर्कल का एरिया क्या आया आपको पाई ए स्क्वायर, और उसमें देखिए ये b बाई ए आपको बाहर में होगा, b बाई ए, ठीक है। कैलकुलेशन फॉर्मूला सब यही आएगा, ठीक है, ये सब यही आने वाला है, ठीक है, इसलिए यहीं पर इसको कंप्लीट कीजिए, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ से ये क्या हो जाएगा पाई ए बी, ठीक है। तो याद रखिएगा इलिप्स का जो एरिया होता है वो क्या होता है, पाई ए बी, ठीक है। फिर इसी तरीके से अगर मान लीजिए कि इलिप्स आपको दे रहा है x square by sixteen plus y square by nine is equal to one, तो क्या करेंगे यहाँ से हम इसको एक्स स्क्वायर बाई फोर का स्क्वायर और plus y square by three का square is equal to one, ऐसा लिख लें, ठीक है। अब क्या होगा, अब यहाँ आपको फोर बाई थ्री बाहर में आएगा और अंदर में आपका फोर का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, फिर सेम कैलकुलेशन, ये सब कैलकुलेट करते रहिए। बाहर में ये बी बाई ए है तो वहाँ फोर बाई थ्री रख के फिर आंसर वही आएगा पाई ए बी, है ना, यानी three into four twelve pi answer होगा उसका, ठीक है। तो इस तरह से ये सर्कल में ही आपका इलिप्स का हो, ठीक है, समझ रहे हैं क्या कहना चाह रहे हैं, ठीक है। बस करना एक ही काम है, ये भी जो आपका जो यहाँ पर आ रहा है वाई डी एक्स, इलिप्स के लिए भी सेम ही आएगा, सिर्फ बाहर में क्या होगा बी बाई ए बचेगा आपके पास, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
बोला है find the area of the region bounded by the line y is equal to three x plus two and x axis and x is equal to minus one and x is equal to one, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले जो आपको लाइन गिवन है वो क्या है, देखिए यहाँ से लाइन है आपका y is equal to three x plus two, x is equal to one and x is equal to minus one, ठीक है। तो यही आपको लाइन गिवन है और उसके बाद x is equal to ये आपका वन और माइनस वन के बीच में आपको एरिया बताना है कि क्या होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप लाइन ड्रा कर लीजिए। क्या कीजिएगा, उसके लिए सबसे आसान सा तरीका है कि एक बार x को जीरो कीजिए, एक बार y को जीरो कीजिए, ठीक है। जैसे ही x को यहाँ से जीरो कीजिएगा तो y का वैल्यू क्या हो जाएगा, टू, और जब x, y को जीरो करेंगे तो x का वैल्यू यहाँ से माइनस टू बाई थ्री, ठीक है। चलिए ड्रा करते हैं हम लोग लाइन, देखिए क्या हो जाएगा, ये आपका वन और इधर में ये आपका माइनस वन, ठीक है। उसके बाद ये आपका थोड़ा बड़ा ले लीजिए, वन और ये आपका माइनस वन, ठीक है। उसके बाद जो है अब जो पॉइंट आया है उसको लोकेट कर लीजिए। देखिए x zero y two, x zero y two यहाँ कहीं होगा, ठीक है। उसके बाद फिर y जीरो और x का value minus two by three यहाँ कहीं होगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले इस लाइन को ड्रा कर लीजिए, उसके बाद फिर जो गिवन है उसके अकॉर्डिंग हम लोग वर्क करेंगे, ठीक है। ठीक है, x ज्यादा दूर हो गया क्या, चलिए इधर ही ले लेते हैं, ऐसा ही होगा कुछ, ठीक है ना। चलिए तो ये रहा आपका, ठीक है। तो x is equal to one, ये रहा आपका x is equal to one और ये रहा x is equal to minus one, ठीक है। और अभी बीच में यहाँ पे क्या आया आपका, देखिए ये x is equal to minus two by three और ये जो पॉइंट होगा माइनस टू बाई थ्री और जीरो होगा, ठीक है। चलिए ये क्या है आपका जीरो कॉमा टू है। अब यहां से हमको एरिया बताना है कि वो लाइन और ये जो x जो गिवन है उसके बीच में क्या एरिया होगा। तो देखिए यहां से एक तो एरिया आपका ये आ रहा है, ठीक है, ये पोर्शन और दूसरा ये, ठीक है, दो ट्रायंगल आपको दिख रहा है, ठीक है। तो चलिए नेमिंग कर देते हैं, अगर नेमिंग करना चाहते हैं तो कीजिए, नहीं तो डायरेक्ट लिखिए। तो देखिए यहाँ से आपका जो रिक्वायर्ड एरिया हो जाएगा, यहाँ से क्या हो जाएगा, रिक्वायर्ड एरिया क्या क्या हो जाएगा, इसका काम खत्म है, इसको हटा दीजिए, ठीक है। यहां से जो आपका रिक्वायर्ड एरिया क्या हो जाएगा, देखिए एक पहले आप चलिए माइनस वन से माइनस वन से माइनस टू बाई थ्री, ठीक है, ये आपका हो जाएगा माइनस वन से माइनस टू बाई थ्री और y d x, y d x क्यों, क्योंकि जो लिमिट ले रहे हैं हम एक्स में ले रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ डी एक्स होना चाहिए तो वाई रखिए यहाँ पर, ये सब तो हम लोग स्टार्टिंग में ही सीखे है ना। और प्लस फिर आगे ये माइनस टू बाई थ्री से कहाँ तक, वन तक, है ना, एक यहाँ से यहाँ चलेंगे, बीच में एक स्टॉपेज है, फिर यहाँ से यहाँ, ठीक है। अब एक चीज और यहाँ क्या देख रहे हैं आप, ये जो एरिया है एक्स एक्सिस के नीचे है ना, क्या करना होगा, मॉड लगा लीजिए इधर, इसका हो गया, फिर आइए यहाँ भी y और ये dx, ठीक है, हो गया। चलिए अब इसी को सॉल्व कर दीजिए। Y, y कितना है आपका देख लीजिए, ये मोड के अंदर में रखिए इसको, ये माइनस वन से ये माइनस टू बाई थ्री और y कितना है आपका, ये three x plus two into d x, ठीक है, प्लस यहाँ से फिर माइनस टू बाई थ्री से ये आपका वन और फिर यहाँ से ये आपका three x plus two into d x, ठीक है। चलिए यहाँ से इंटीग्रेशन, इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं, तो क्या हो जाएगा थ्री एक्स, एक्स का क्या हो जाएगा आपका यहाँ से एक्स स्क्वायर बाई टू और प्लस टू है तो टू का टू एक्स हो जाएगा, ठीक है, और ये आपका माइनस वन से minus two by three. Next फिर इसका भी यही three x square by two और प्लस टू एक्स और कहाँ से कहाँ, ये माइनस टू बाई थ्री से वन, ठीक है, बस इंटीग्रेशन हो गया है। अब लिमिट पुट कीजिए, आंसर आपके पास होगा, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ से ये आपका थ्री बाई टू, ठीक है, अपर लिमिट रखते हैं पहले, तो x के जगह पर अगर रखते हैं माइनस टू बाई थ्री तो यहां से ये हो जाएगा फोर बाई नाइन और ये हो जाएगा माइनस आपका फोर बाई थ्री, ठीक है, ये आपका अपर हो गया, ठीक है, माइनस लोअर लिमिट रखते हैं माइनस वन, तो यहां से ये three by two minus one रखेंगे तो माइनस टू, ठीक है, प्लस फिर यहाँ आते हैं अपर लिमिट वन रखते हैं, वन रखेंगे तो ये थ्री बाई टू और प्लस टू हो जाएगा, ठीक है, और उसके बाद फिर यहाँ से माइनस टू बाई थ्री रखेंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये देखिए आपका थ्री बाई टू और इंटू टू का स्क्वायर फोर बाई नाइन और फिर ये minus two into two four by three, ठीक है, बस यही सिंपल सा कैलकुलेशन है आपके पास और कुछ नहीं है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, कर दीजिए। क्या क्या देखिए, टू टू टाइम्स, थ्री से ये आपका थ्री टाइम्स, इधर नहीं इधर नहीं, फिर यहाँ टू से टू टाइम्स, थ्री से थ्री टाइम्स, ठीक है। तो क्या बचा अब आपके पास यहाँ पर टू बाई थ्री और minus four by three, LCM ले लीजिएगा थ्री, तो ये आपका टू माइनस फोर यानी यहाँ से माइनस टू बाई थ्री बचेगा, ठीक है। माइनस यहाँ से एलसीएम लीजिए तो ये फोर माइनस फोर और क्या प्लस थ्री यानी माइनस वन बाई टू बचेगा। अब बाहर में तो प्लस वन बाई टू हो जाएगा, ठीक है। अब आ जाइए यहाँ देखिए प्लस है, उसके बाद फिर आपका प्लस, तो क्या हो जाएगा ये आपका फोर और थ्री सेवन, ये आपका seven by seven by two, और यहाँ से आ जाइए फिर क्या हो जाएगा ये देखिए टू बाई थ्री और माइनस फोर बाई थ्री है, तो यानी यहाँ से ये माइनस टू बाई थ्री और बाहर में माइनस है तो ये प्लस टू बाई थ्री हो जाएगा, ठीक है। ये रहा। अब आ जाइए, अब यहाँ से एलसीएम ले लीजिए, इसका कितना हो जाएगा ये आपका सिक्स, ठीक है। तो यहाँ से ये माइनस फोर और प्लस थ्री हो जाएगा और यहाँ से ये सिक्स, ये ट्वेंटी वन और प्लस फोर हो जाएगा, तो यहाँ से आपका बच जाएगा माइनस वन बाई सिक्स, तो यानी ये वन बाई सिक्स और ये आपका हो जाएगा twenty five by six. LCM ले लीजिए यहाँ से क्या हो जाएगा देखिए सिक्स और ये आपका हो जाएगा twenty five plus one twenty six by six. तो फाइनली जो आपका आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, देखिए ये आपका इधर लिख लीजिए, यहीं पर लिख लेते हैं, ये आपका थर्टीन बाई दो से करेंगे तीन बार, यानी फाइनली ये thirteen by three square unit, ये, ये आपका फाइनल आंसर, ठीक है। तो यही रहा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा इसको। तो फाइनल आंसर आपका थर्टीन बाई थ्री। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है। हाँ, बोला है find the area of the region in the first quadrant enclosed by x axis. X axis के साथ एक लाइन दे रहा है और एक सर्कल दे रहा है, कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहले हम लोग सर्कल को ड्रॉ करते हैं। क्या क्या गिवन है देखिए, यहाँ से आपको एक लाइन दे रहा है x is equal to root three y, ठीक है ना, ये आपका लाइन। उसके बाद क्या दे रहा है आपको सर्कल, क्या है वो x square plus y square is equal to four है, है ना। फोर मतलब टू का स्क्वायर, मतलब यहाँ से रेडियस इसका क्या है टू, ठीक है।
तो चलिए सबसे पहले आप सर्कल तो ड्रा कीजिए, ठीक है। ये रहा आपका सर्कल, आ, आगे पीछे भाग गया, चल ये आपका रहा सर्कल, ठीक है, जिसका सेंटर जीरो जीरो, ठीक है। यहाँ भी थोड़ा चलिए समझ लीजिए सर्कल है, ठीक है ना। अब आ जाइए, ये सेंटर जीरो जीरो और रेडियस कितना हो जाएगा, ये टू, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा टू जीरो और ये आपका जीरो जीरो, ठीक है, सर्कल हो गया। अब बोला है लाइन जो है x is equal to root three y, ठीक है, तो x is equal to root three y क्या होगा, y is equal to x जो लाइन होता है वो कहाँ से पास करता है आपके ओरिजिन से। ये रहा, ये आपका x is equal to root three y, ठीक है। तो अब इसमें क्या बोल रहा है, area of the region in first quadrant, मतलब इधर ही निकालना है x एक्सिस के साथ, यानी इसके साथ और बाकी ये दोनों लाइन के साथ, यानी ये वाला पोर्शन, ठीक है, यही एरिया आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है। चलिए क्या हो गया अब यहां से इस तरह का भी एक कंडीशन बताए थे, अभी देख पा रहे हैं आप, यहां से लाइन फिर यहां से ये कर्व हो रहा है, मतलब देख रहे हैं बीच में एक ये पॉइंट हमको मिल रहा है जो हमको फाइंड आउट करना पड़ेगा कि वो क्या है, उसके बाद भी, उसके बाद ही हम लोग एरिया निकाल पाएंगे, ठीक है। क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले ये एरिया निकालना होगा, उसके बाद फिर वो एरिया किससे बन रहा है, इस लाइन से, ठीक है। उसके बाद इधर वाला जो एरिया है कर्व से बन रहा है, वो कर्व क्या है, सर्कल से, ठीक है ना। यहाँ पर दो एरिया है, ठीक है, इस दोनों को निकाल के हमको ऐड करना पड़ेगा। तो चलिए अगर लाइन से अगर हम निकालने की कोशिश करते हैं तो हमको लाइन तो यहीं तक है, है ना, ये वाला क्या होगा ये हमको फाइंड आउट करना पड़ेगा कि ये एक्स क्या होगा। उसके बाद इधर में तो आपका एक्स टू है ही, ठीक है ना, और यहाँ जीरो। तो सबसे पहले क्या कर लेते हैं, दोनों को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। इसको इक्वेशन वन बोलिए, इसको इक्वेशन टू। तो अब आ जाइए फ्रॉम वन एंड टू, ठीक है, क्या हो जाएगा, देखिए x के जगह पे डाल दीजिए इसको, तो डाल दीजिएगा तो क्या हो जाएगा, क्या रूट थ्री का स्क्वायर थ्री वाई स्क्वायर और प्लस ये y square is equal to four, ठीक है, यानी four y square is equal to four, तो यानी यहाँ से y square is equal to आपको वन आ जाएगा, y square is equal to one, तो y का वैल्यू जो हो जाएगा वो प्लस माइनस वन, अभी वन ही लेके चलिए, हमको ऊपर में ही लिखना है, ठीक है ना, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। जैसे ही y का वैल्यू वन आया तो x का वैल्यू यहाँ से क्या हो जाएगा, रख दीजिए वन में, तो ये रूट थ्री हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से हम लोग ये दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं ना इस पॉइंट पे, ठीक है, नेमिंग कर दीजिए, ओ यहाँ से कर दीजिए ए, ये पी और ये सी। क्या आया सी पॉइंट आपका, देखिए आपका एक्स का वैल्यू रूट थ्री आया और ये वन आया। ठीक है, हो गया है इसका काम। अब चलिए हम लोग एरिया निकाल, एरिया निकालने पे आते हैं। ठीक है, तो देखिए, तो सबसे पहले हम लोग एरिया इस पोर्शन का निकाल लेते हैं, या चलिए डायरेक्ट लिखते हैं। यहाँ से देखिए टोटल एरिया जो हो जाएगा, टोटल एरिया ए अगर मानते हैं तो ये क्या हो जाएगा, देखिए एरिया ऑफ रीजन, पहला कौन सा रीजन है, ओ ए सी ओ, ओ ए सी ओ, ठीक है, प्लस एरिया ऑफ रीजन कौन सा आपका, A B C A, A B C A, ठीक है, ऐसे ही लिखिए, ठीक है, ज्यादा लिखना नहीं पड़ेगा। एरिया ऑफ रीजन वो आपका ओ ए सी ओ, ठीक है। अब आए, अब देखते हैं आगे क्या है। अभी ये जो एरिया है किसके वजह से है, इस लाइन के वजह से है, ठीक है ना, ये लाइन और ये एक्स का जो दो वैल्यू है उसके अंदर में बन रहा है, ठीक है। तो अब ये जो एरिया होगा वो लाइन की वजह से होगा, तो क्या हो जाएगा, कहाँ से कहाँ चले हम, जीरो से ये एक्स का वैल्यू कितना आया, देखिए रूट थ्री आया, तो ये जीरो से रूट थ्री, जीरो से रूट थ्री और वाई डी एक्स करेंगे, ठीक है। आगे फिर रूट थ्री से अब यहां से यहां तक का, ठीक है ना, ये वाला एरिया, तो ये कौन इंक्लोज कर रहा है, देखिए इसको सर्कल, ठीक है ना, कौन इंक्लोज कर रहा है उसको, सर्कल से वो हो रहा है, ठीक है। तो यहां से क्या हो जाएगा, रूट थ्री से टू और फिर ये वाई और डी एक्स हो गया, बस वाई रखिए यहाँ पे, आपका काम हो चुका है, ठीक है। ये वाई लिख दीजिए यहाँ पर लाइन, ठीक है, कंफ्यूज हो जाइएगा ऐसे, है ना, दो दो जगह वाई वाई लिखा हुआ है, कहाँ क्या लिखे, और यहाँ पर रख दीजिए ये सर्कल, ठीक है। चलिए आते हैं फिर, तो देखिए यहाँ से क्या क्या हो जाएगा। अभी देखिए वाई लाइन, ये तो एक्स बाई रूट थ्री हो जाएगा, और यहाँ से क्या हो जाएगा, सर्कल का अगर करते हैं वाई निकालते हैं तो ये फोर माइनस एक्स स्क्वायर और वाई इधर रूट आ जाएगा, और फोर को फिर क्या लिख सकते हैं, टू का स्क्वायर। तो चलिए आइए वहां से, तो यहाँ से जो एरिया हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, देखिए ये आपका जीरो से रूट थ्री, ठीक है, zero to root three. Y line, y line क्या है आपका, यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, ये एक्स बाई रूट थ्री और ये डी एक्स प्लस फिर रूट थ्री से टू तक, और ये जो सर्कल का है वाई वो क्या हो जाएगा, देखिए ये टू का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, और सर्कल का हम लोग देख चुके हैं कैसे करते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ से वन बाई रूट थ्री को बाहर निकालिए, एक्स का यहाँ से एक्स स्क्वायर बाई टू और ये zero to root three plus, ठीक है। अब आते हैं सर्कल के लिए, सर्कल का आपको मालूम है क्या हो जाएगा, एक्स ये टू का स्क्वायर माइनस एक्स का, एक्स का square by two plus a square by two यानी टू का स्क्वायर बाई टू और ये sine inverse x by a, ठीक है। और ये कहां से कहां आपका रूट थ्री से टू तक, ठीक है। चलिए अब ये जब हो चुका है तो अब आते हैं यहाँ, अब ये सबका काम हो चुका है, बस अब हमको क्या करना है, सिर्फ जो मेरे पास इंटीग्रेशन है उसको सॉल्व करके लिमिट पुट कर देना है, ठीक है। चलिए तो इंटीग्रेट तो कर दिए, अब यहां से आप पुट कीजिए अपर लिमिट और लोअर लिमिट, क्या हो जाएगा देखिए one by root three, upper limit डालते हैं तो रूट थ्री का स्क्वायर बाई टू यानी यहां से ये थ्री बाई टू और माइनस लोअर लिमिट करेंगे तो ये जीरो, ये हो चुका है प्लस। आगे आते हैं यहां से टू रखिए, जैसे ही यहाँ टू रखिएगा तो टू का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर ये जीरो, ठीक है। उसके बाद यहाँ टू रखिएगा तो two by two sine inverse one हो जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा देखिए ये आपका यहाँ तो आपका ये जीरो हो जाएगा, ये तो जीरो हो गया और ये प्लस यहाँ टू बच जाएगा, ठीक है, और ये साइन इनवर्स वन इसका हो गया upper limit minus lower limit करते हैं रूट थ्री, ठीक है। रूट थ्री यहां रखिए, ठीक है, तो क्या हो जाएगा यहां से बाहर में ये देखिए रूट थ्री, ठीक है, और यहाँ रूट थ्री रखिएगा तो रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, तो यानी फोर माइनस थ्री वन बचेगा बाई टू, यानी रूट थ्री बाई टू हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। प्लस यहाँ टू बचेगा आपके पास, और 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 क्या बचने वाला है, और देखिए यहां से टू और ये sine inverse root three by two, यहां से ये हो जाएगा sine inverse root three by two, ठीक है। चलिए अब यहां से ये कैंसिल होगा आपको रूट थ्री टाइम्स, तो यहाँ आपके पास बचेगा रूट थ्री यहाँ पर बस, और प्लस यहाँ बच जाएगा आपके पास टू साइन इनवर्स वन जो हो जाएगा वो पाई बाई टू हो जाएगा।
माइनस यहाँ पे ये आपका root three by two plus minus minus ये two sine inverse root three by two है ना, साइन सिक्सटी का जो वैल्यू होता है वो रूट थ्री बाई टू होता है, ठीक है। तो यहाँ से फिर आपके पास ये बच जाएगा पाई बाई थ्री, ठीक है। बस यही रहा आपके पास, ये रूट थ्री बाई टू है, ठीक है। ये और ये कैंसिल हुआ, यहां से ये भी कैंसिल हुआ, क्या बचा आपके पास pi minus two pi by three, यानी थ्री माइनस टू पाई यानी पाई बाई थ्री, यही आपके पास ये एरिया बचा स्क्वायर यूनिट, ठीक है। बस करना क्या है, सबसे पहले जो भी आपको कर्व गिवन है या लाइन गिवन है उसको ड्रा कीजिए। उसके बाद जो लिमिट्स है, है ना, या नहीं भी है तो डिसाइड कीजिए कि एरिया कहाँ से कहाँ होगा, ठीक है, जैसे इसमें किया, ठीक है। उसके बाद सारा डिपेंड करता है आपके कैलकुलेशन पे कि किस तरह से आप उसको कैलकुलेट करते हैं। कहीं भी अगर माइनर भी मिस्टेक होगा ये तो आने से रहा, ठीक है। चलिए अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा। अब बोला है find the area of the region bounded by the parabola and its latus rectum, ठीक है। अब लेटस रेक्टम क्या होता है, है ना, इसीलिए हम स्टार्टिंग में ही ये सब चीज जो जो आपको जरूरत पड़ने वाला था, है ना, वो सब डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। देखिए यही है आपका पैराबोला जिसका वर्टेक्स ओरिजिन पे होता है, है ना। ये आपका y square is equal to four a x और ये इसका फोकस है, क्या है, ए जीरो। अब आपको बताए थे लेटस रेक्टम क्या होता है। लेटस रेक्टम एक लाइन होता है, ठीक है, जो कहां से पास करता है, उसके फोकस से, और परपेंडिकुलर होता है इसके एक्सिस पे, ठीक है। तो क्या बोला है कि find the area of the region bounded by the parabola y square is equal to four a x and its latus rectum, ठीक है। तो अभी आप देख पा रहे हैं कि इस यही जो लेटस रेक्टम है, ठीक है, यही आपका हुआ लेटस रेक्टम, ठीक है। इस ये इसका जो क्या है ये देख लीजिए, x is equal to a, ठीक है। तो इससे जो एरिया बॉन्ड हो रहा है आप देख पा रहे हैं ना, क्या है, ये टोटल एरिया है, इधर का टोटल, ये कर्व के और इस लाइन के अंदर का एरिया। तो हम फिर क्या करेंगे, अभी यही एरिया फाइंड आउट करते हैं, ठीक है, और दो से मल्टीप्लाई कर देंगे। ऐसा इसमें नहीं बोला है फर्स्ट क्वाड्रेंट में या एक्स एक्सिस के ऊपर ऐसा, ठीक है। तो क्या करना है यहाँ, आप एरिया, ये वाला एरिया फाइंड आउट कीजिए, टू से मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, टोटल एरिया हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए ये आपका जीरो है, ठीक है। अब ये जो कर्व है क्या है, y square is equal to four a x है, तो यहां से y जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, रूट में आपका फोर ए एक्स, ठीक है। तो आते हैं तो देखिए यहां से आसान सा क्वेश्चन है, क्या हो जाएगा यहां से देखिए, आपका जो गिवन कर्व है, गिवन पैराबोला है, गिवन क्या है आपका y square is equal to four a x, ठीक है। और लाइन जो है वो आपका लेटस रेक्टम है, यानी इसका बाउंड्री जो हमको डिसाइड करना है, एरिया जो क्लोज्ड करना है वो क्या है, लेटस रेक्टम। मालूम होना चाहिए कि लेटस रेक्टम क्या होता है, है ना, कहाँ से पास करता है वो। अगर यही सब चीज़ अगर मालूम है तो ये फिर AreaUnderCurve बहुत ही आसान है। और सबसे बड़ी, सबसे आसानी की बात है, आपको सिर्फ एरिया अंडर सिंपल कर्व ही करना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ से क्या हो जाएगा, तो यहाँ से y क्या हो जा रहा है आपका, देख लीजिए, रूट में फोर ए एक्स, ये आपका टू रूट ए और फिर रूट एक्स यही हो, ठीक है। तो चलिए यहाँ से हम लोग एरिया निकाल लेते हैं। एरिया क्या करेंगे, ये इसका निकाल लेते हैं, कहाँ से कहाँ, जीरो टू जीरो टू ए, ठीक है, और वाई डी एक्स, ठीक है। अब बोलिएगा कि ये तो नीचे में जा रहा है, निगेटिव होगा, इसीलिए तो नहीं निकाल रहे उसको ना, ऊपर को निकाल के सिमेट्री है ना, जितना ये होगा एरिया उतना ये भी होगा, ठीक है। इसको निकाल के डबल कर देंगे, ठीक है। तो और यहाँ टू से इंटू कर लीजिए, हो गया। वो आपको उस चीज़ का टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है कि नीचे में निगेटिव होगा क्या होगा नहीं होगा, हमको एरिया निकालना है बस। अब आ जाइए zero to a y, y क्या है आपका two root a root x, two root, ऐसा कीजिए इसको बाहर लिख लीजिए, ठीक है। तो क्या हो जाएगा टू इंटू यहाँ से रूट ए और रूट एक्स है, चलिए वन बाई टू लिख ही लेते हैं, ठीक है। ये आपका हो जाएगा फोर रूट ए और ये एक्स का पावर यहाँ से थ्री बाई टू बाई में थ्री बाई टू और ये जीरो टू ए, ठीक है। बस अपर लिमिट और लोअर लिमिट का खेल कीजिए। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए रखिए, अपर लिमिट रखिएगा, तो ये आपका हो जाएगा ए का पावर थ्री बाई टू, तो यहाँ से ये टू बाई थ्री और ए का पावर ये थ्री बाई टू हो जाएगा। अब माइनस लोअर लिमिट रखिएगा तो जीरो हो जाएगा, हटा दीजिए उसको, ठीक है। तो यहाँ से हो जाएगा ये एट बाई थ्री और देखिए बेस सेम है, रूट ए है ना, ए को रूट ए को पावर क्या क्या लिख सकते हैं उसको, ए का power one by two, base same है, पावर क्या हो जाएगा यहाँ से ऐड हो जाएगा, तो वन बाई टू और प्लस थ्री बाई टू, ठीक है। तो यहाँ से ये आपका बच जाएगा ए स्क्वायर, ठीक है ना, वन बाई टू और ये plus three by two, LCM ले लीजिए तो टू और वन प्लस थ्री आपका फोर बाई टू हो जाएगा, ठीक है।
तो इस तरह से क्या निकल के आया देखिए यहाँ से eight by three A square, और इसका यूनिट डाल दीजिए, क्या, स्क्वायर यूनिट, ठीक है। बस यही रहा। बस यहाँ पर अगर सपोज कि अगर आपको ये मालूम नहीं होता कि ये लेटस रेक्टम क्या होता है तो फिर टेंशन होने वाला था, ठीक है। मगर जैसे ही मालूम है कि लेटस रेक्टम क्या होता है तो ये कितना आसान सा क्वेश्चन आपके पास आ गया ये, ठीक है ना। तो ये सब बेसिक चीज है, इसीलिए स्टार्टिंग में ही आपको सारी बातें बता दी गई है, ठीक है। चलिए अब बोल रहा है कि the area between x is equal to y square and x is equal to 4 divides into two equal parts by the line. ठीक, चलिए फिर वही कहानी है, y square is equal to x है, ठीक है, y square is equal to x, y square is equal to x, ठीक है। उसके बाद है and x is equal to 4, x is equal to 4, ठीक है, divides into two equal part है ना by the line x is equal to a, x is equal to a। अब एक लाइन है आपका x is equal to a जो इस दोनों एरिया को a1 और a2 को इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है, ठीक है। तो आपको इस a को बताना है कि ये a क्या होगा, ठीक है। चलिए अब एक, एक एरिया को हमको इक्वल करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये एरिया निकाल लेते हैं, ठीक है, फिर इस एरिया को निकाल लेते हैं और दोनों को इक्वेट कर लेंगे तो यहाँ से ए निकल जाएगा। नीचे भी लेना है क्या, क्या जरूरत लेने से, है ना, कोई फायदा नहीं है, हमको एरिया को इक्वेट करना है। तो अगर 2 टाइम्स ऑफ ए वन और फिर 2 टाइम्स ऑफ ए टू, ये तो चला ही जाएगा ना, कोई फायदा नहीं है, ठीक है। आप इतना ही निकाल के इक्वेट करके निकल जाए, ठीक है, नीचे के बारे में सोचने की जरूरत नहीं, ठीक है। तो चलिए आते हैं, ये आपका जीरो, यहाँ आपका क्या हो गया, ये जीरो हो गया, ये x is equal to a है ही और ये x is equal to 4 है, ठीक है। टेंशन नहीं है, कर्व तो आपका एक ही। तो आ जाइए देखते हैं तो क्या क्या गिवन था, एक बार लिख लीजिए यहाँ से। गिवन जो कर्व था आपका क्या, एक था x is equal to y square, फिर एक x is equal to 4 था, एंड एक लाइन और गिवन है x is equal to a। तो यहाँ से a फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, a1 निकालते हैं, एरिया वन। एरिया वन के लिए क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ से कहाँ से कहाँ, zero to zero to a, x क्या है यहाँ पे a है, तो जीरो टू ए।
ठीक है, और वाई डी एक्स क्या करेंगे, वाई डी एक्स, तो जीरो टू ए, वाई यहां से क्या हो जाएगा आपका रूट एक्स और ये डी एक्स क्या हो जाएगा, रूट एक्स कितना, एक्स का पावर वन बाई टू, इसको इंटीग्रेट कर लीजिएगा तो ये थ्री बाई टू बहुत आ चुका अभी ये, ठीक है, जीरो टू ए, ठीक है, तो ये two by three upper limit डालिए यहाँ से ए, ए डालिएगा तो ये ए का power three by two minus lower limit zero हो गया, ए वन आपका यही निकल के आया, ठीक है, ये आपका एक एरिया हो गया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे की कहानी ए से शुरू होकर चार तक जाता है, ठीक है ना, यहाँ क्या था, जीरो से शुरू होकर ए तक गया था, अब ये जो है ए से शुरू होकर फोर तक जा रहा है, तो इसका भी यही कहानी लिख दीजिए आप, ए से फोर और फिर वही y d x, y d x, क्यों वाई डी एक्स, कर्व तो अपना एक ही है, कर्व तो एक ही है ना, ये थोड़ी चेंज कर रहा है, ठीक है। तो चलिए वाई डी एक्स क्या हो जाएगा यहां से देखिए, फिर यही कहानी, रूट एक्स और एक्स का ये आपका रूट एक्स और ए टू फोर और ये डी एक्स, तो यही हो जाएगा आपका एक्स का power three by two, two by three बाहर कीजिए, ठीक है, और ए टू फोर, ठीक है। चलते हैं इसको देख लेते हैं क्या है ये, टू बाई थ्री, फोर रखिए यहाँ, तो फोर का पावर यहाँ से ये थ्री बाई टू हो जाएगा और माइनस माइनस लोअर लिमिट रखिए तो यहाँ से ए का पावर ये थ्री बाई टू हो जाएगा, ठीक है। फोर का power three by two minus A का पावर थ्री बाई टू, ठीक है, यही आया आपके पास। अब क्या बोल रहा है कि the area between divides into two equal parts by the line x is equal to a। अब आ जाइए, अब हम लोग जो क्वेश्चन बोल रहा है क्वेश्चन की बात मानते हैं, ठीक है ना। अब आ जाइए फ्रॉम क्वेश्चन क्या है, जो दोनों एरिया आप निकाले हैं ना एक ही मदद से, ये दोनों एरिया क्या है, इक्वल है, ठीक है। तो इक्वेट कर दीजिए, क्या हो जाएगा, पहला एरिया जो आया है क्या है ये आपका देख लीजिए, यहां से ये आपका टू बाई थ्री और ए का पावर यहां से three by two is equal to, इधर से इसको इंटू कर लीजिए, तो इंटू करने की जरूरत क्या है, ठीक है ना, टू बाई थ्री यहां भी बाहर में है, कैंसिल हो जाएगा टू बाई थ्री, और ये फोर का पावर यहां से ये आपका थ्री बाई टू है और माइनस ए का पावर यहां से थ्री बाई टू है, ये और ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, ये इधर आके ऐड हो जाएगा। तो फाइनली देखिए क्या होने वाला है, यहां से जो है आपका ये आपका टू ये है ना, माइनस ए का पावर जो थ्री बाई टू है उधर आके ऐड हो जाएगा, तो ए का पावर ये थ्री बाई टू और इधर कितना बच रहा है आपका फोर का पावर यहाँ से ये three by two, three by two, ठीक है, तो थ्री बाई टू हो जाएगा, ठीक है। अब टू सारा काम बिगाड़ रहा है ना, अगर टू नहीं होता तो ए का वैल्यू फोर हो जाता। चलिए कोई बात नहीं है, हमको यहाँ से ए बताना है कि ए क्या होगा। तो देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, फिर ए का पावर ये आपका three by two is equal to, इधर में अभी देखिए बाई में टू आ रहा है, बाई में टू आ रहा है, है ना। अब क्या करेंगे, ये तो हमको निकालना है, एक काम कीजिए इसको टू का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है ना, इसको टू का स्क्वायर कर लीजिएगा तो देखिए यहाँ से टू से टू क्या हो जाएगा, ये फोर का पावर थ्री बाई टू है ना, तो इसको टू का स्क्वायर कीजिएगा तो टू से टू क्या हो जाएगा, यहाँ कैंसिल हो जाएगा, यानी टू क्यू बचेगा, है ना, और टू क्यू बोले तो कितना बच जाएगा यहाँ पे, एट हो जाएगा। इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, ठीक है, तो ये आपका हो गया फोर, ठीक है। तो यह वो क्या आ गया आपके पास, ए का power three by two is equal to four. क्या निकालना था आपको, ए फाइंड आउट करना था, ठीक है। तो चलिए हो गया यहाँ से, ये आपका फोर का पावर उधर थ्री बाई टू है, इधर में आके थ्री बाई टू, ठीक है। बस ये एक बेसिक सा कैलकुलेशन था यहाँ पर, ठीक है। चलिए तो यही रहा आपका ए का वैल्यू। आगे बढ़ते हैं, देखिए क्या बोल रहा है, find the area bounded by the curve y is equal to cos x and between x is equal to zero and x is equal to two pi. तो चलिए जीरो और टू पाई के बीच में आपको एरिया बताना है क्या होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं, ये आपका पाई बाई टू, यहाँ पाई और फिर यहाँ पे थ्री पाई बाई टू और इधर टू पाई, ठीक है, जीरो और टू पाई के बीच में ये वन माइनस वन, ठीक है। अब आ जीरो पे कॉस जीरो वन होता है और नाइन्टी पे जीरो हो जाता है, ठीक है। फिर आपका पाई पे माइनस वन, ठीक है ना, पाई पे कितना हो जाएगा माइनस वन, और फिर यहाँ थ्री पाई बाई टू पे क्या हो जाएगा आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। और फिर टू पाई पे जो है वो क्या हो जाएगा आपका वन, ठीक है। बस यही रहा ग्राफ। करना क्या है, तीन एरिया दिख रहा है आपके पास, ए वन ए टू और ये ए थ्री, ठीक है। बस इसी को सॉल्व कर लीजिए, आपका एरिया हो जाएगा, ठीक है। तो आ जाइए, देखिए एरिया, एरिया क्या हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ ये जीरो है, जीरो से पाई बाई टू चलेंगे, जीरो से पाई बाई टू, ठीक है। कर्व क्या है आपका, y is equal to cos x, तो y is equal to cos x है तो लिख दीजिए cos x d x plus, ठीक है। फिर पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू के बीच में, तो यहां से फिर ये पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू के बीच में, ठीक है। तो फिर ये आपका हो जाएगा cos x dx, और फिर आगे थ्री पाई बाई टू से two pi, three pi by two से टू पाई, ये आपका थ्री पाई बाई टू से टू पाई, और फिर ये आपका हो जाएगा cos x और dx। और क्या करें, एक काम और कर लीजिए, ये एरिया क्या है नीचे में दिख रहा है ना आपको, क्या करना है जब ऐसा हो मोड लगा लीजिए, ठीक है। अब आ जाइए, तो देखिए यहां से cos का इंटीग्रेशन साइन हो जाएगा, साइन x, ठीक है। ये आपका जीरो से पाई बाई टू, फिर यहाँ cos का साइन हो जाएगा, ठीक है। ये आपका पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू, फिर नेक्स्ट नेक्स्ट आगे, फिर cos का यहाँ से साइन, और ये आपका थ्री पाई बाई टू से two pi, three pi by two से टू पाई, बस अपर लिमिट लोअर लिमिट रखिए, इसका काम तमाम। आ जाइए यहाँ से ये sine pi by two minus sine zero, ठीक है। अरे डायरेक्ट लिखिए ना, ठीक है। Sine pi by two sine ninety, sine ninety आपका वन हो जाएगा और minus sine zero zero plus, ठीक है, sine three pi by two, ठीक है, थ्री पाई बाई टू याद रखिएगा, यहाँ पाई बाई टू होता है और इसके जस्ट अपोजिट आपका थ्री पाई बाई टू, इधर आपका जीरो होता है और इधर टू पाई, ठीक है। तो यहाँ अगर पॉजिटिव है तो यहाँ निगेटिव होगा, तो देखिए sine pi by two one होता है तो sine three pi by two कितना हो जाएगा आपका माइनस वन, और minus lower limit, lower limit रखिए आप यहाँ से पाई बाई टू, तो कितना हो जाएगा ये वन हो जाएगा, ठीक है। Next sine two pi, sine two pi, sorry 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 pi होता है इधर पाई, ठीक है, टू पाई यहाँ होगा, ठीक है। इधर जो होता है इवन मल्टीपल ऑफ पाई होता है, इधर ऑड मल्टीपल ऑफ पाई, ठीक है, पाई फिर थ्री पाई ऐसा आएगा। तो खैर हमको अभी उतना जाना है नहीं, चलिए यहाँ से ये आपका फिर क्या हो जाएगा, टू पाई रखेंगे, टू पाई मतलब जीरो है ना, जीरो के पास है तो साइन जीरो जीरो हो जाएगा, और माइनस यहाँ से थ्री पाई बाई टू है तो sine three pi by two अभी वैल्यू निकाली कितना, माइनस वन, तो ये आपका प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। तो बस यही रहा आपका, ये वन हो जाएगा, ये माइनस टू मोड के अंदर में है तो प्लस टू और ये फिर प्लस वन, यानी क्या हो जाएगा फोर स्क्वायर यूनिट, ठीक है। तो बस यही है, आसान सा क्वेश्चन था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्या है आपका, हाँ, बोल रहा है using integration find the area of the region bounded by the triangle whose vertices, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, देखिए कैसे इसका हम लोग एरिया फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। सबसे पहले जो पॉइंट्स आपको गिवन है उससे ट्रायंगल बनाइए आप, वन जीरो, तो ये वन जीरो यही कहीं होगा, ठीक है ना, इसको पॉइंट ए बोल लीजिए। उसके बाद टू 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 और इधर से टू, यहाँ कहीं आपका आएगा टू कॉमा टू, ठीक है, और ये थ्री कॉमा वन यानी एक्स का थ्री और वाई का वन, यहाँ कहीं थ्री कॉमा वन होगा, ठीक है। तो यही रहा आपका ट्रायंगल, ठीक है। अब इससे जो एरिया बाउंड हो रहा है इसको आप इंटीग्रेशन के मेथड से बताइए कि इसका एरिया क्या होगा। बी और ये सी बोल लेते हैं आपका थ्री कॉमा वन, ठीक है। चलिए क्या करेंगे, कैसे हम लोग इसका एरिया फाइंड आउट करेंगे। तो सबसे पहले इंटीग्रेशन के लिए तो हमको जो लाइंस है वो मालूम होना चाहिए कि वो लाइन है क्या, ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग लिमिट तो आपको मालूम है यहाँ, ठीक है ना। चलिए देखिए क्या कहाँ कहाँ है, एक आपको यहाँ पर रुकावट दिख रहा है, ठीक है, तो रुकिए वहां पे। तो x इज इक्वल टू यहाँ वन से ये हम लोग आ जाएंगे यहाँ x is equal to two, और फिर x is equal to two से ये आपका x is equal to three, ये तो टेंशन खत्म। अब रह गया ये लाइन क्या है, ये क्या है, और फिर ये वाला लाइन क्या है। अभी देखिए ये एरिया हमको फाइंड आउट करना है, ठीक है, इस ट्रायंगल का एरिया। मगर अभी जो अगर हम लोग इंटीग्रेशन से एरिया यहाँ फाइंड आउट करते हैं तो क्या हो रहा है, देखिए हम लोग ये टोटल एरिया फाइंड आउट कर ले रहे हैं, ठीक है। क्या कर रहे हैं, ये भी निकाल लिए, ठीक है, ये भी निकाल लिए, ठीक है। हमको करना क्या है, एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना है ना, ठीक है। तो और मेरा ट्रायंगल कौन सा है, बस इतना ही, ये ही है। तो करना क्या पड़ेगा हमको, इसको हटा लेना पड़ेगा, इसको माइनस कर लेना पड़ेगा, ठीक है, तो वो ट्रायंगल मिल जाएगा। तो देख रहे हैं क्या क्या है यहाँ पे, तो सबसे पहले हमको इस ट्रायंगल, इसका नाम दे दीजिए ए बी सी, यहाँ पे डी बोल लीजिए और इसको ई बोल लीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले area of triangle A B D निकालिए, ठीक है। उसके बाद ये जो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम दिख रहा है, है ना, ए सॉरी डी सी ई और क्या D, B C E D, इसका निकाल लेते हैं। तो जैसे ही इसका एरिया निकाल लीजिएगा तो ये पूरा, ये जो पोर्शन आपको दिख रहा है ये पूरा निकल गया, ठीक है। उसके बाद फिर क्या कीजिए, अब इस लाइन से जो ट्रायंगल बन रहा है ए सी ई ए, है ना, इस ट्रायंगल का एरिया निकालिए और उसके बाद इसको माइनस कर लेंगे, तो ये जो बचा हुआ ट्रायंगल है हमको यही चाहिए, ठीक है। ये ट्रायंगल हमको इसका एरिया चाहिए, ठीक है। तो चलिए एरिया तो निकाल लेंगे। अब रह गया कि ये ए बी का इक्वेशन क्या होगा, बी सी का क्या होगा और ए सी, ये तीनों सबसे पहले चाहिए। तो एक चीज याद रखिएगा, ठीक है ना, टू डायमेंशनल ज्योमेट्री में आप पढ़े होइएगा कि जब एक लाइन दो पॉइंट से पास करता है तो उसका इक्वेशन क्या होता है। तो देखिए यहां से y माइनस वाई वन है ना is equal to y one minus y two by x one minus x two into x minus x one. यही होता है जब भी कोई लाइन दो पॉइंट से पास करे, कौन कौन से पॉइंट से, एक्स वन वाई वन से और एक्स टू वाई टू से। जब ये दो पॉइंट से पास करे तो उस लाइन का जो इक्वेशन होता है यह होता है, ठीक। अब इसी पे सेट करते हैं, आ जाते हैं। सबसे पहले हम लोग निकालते हैं इक्वेशन ऑफ लाइन, ठीक है ना। अभी आपको क्या है, एरिया बिटवीन टू कर्व्स आपको सिलेबस से रिमूव हुआ है, है ना, बट ये तो सिंपल लाइन ही है ना, और सिलेबस में आपके क्लियर बोल रहा है कि सिंपल कर्व और लाइन के बीच में, ठीक है। तो इसलिए इस क्वेश्चन को हम इंक्लूड किए हैं, ठीक है। प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। नहीं आता है तो कोई बात नहीं, पढ़ लिए तो अच्छी बात है, ठीक है ना, छोड़ के जाने वाला नहीं, ठीक है। तो चलिए देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, इक्वेशन ऑफ लाइन हम लोग पहले ए बी निकाल लेते हैं, ये ए बी, ठीक है। ये देखिए क्या हो जाएगा इसका इक्वेशन, y माइनस वाई वन, इसको वाई वन मानिए, ठीक है ना, पॉइंट वन मानिए, तो ये zero is equal to y one minus y two यानी zero minus two by x one minus x two यानी वन माइनस टू, और ये x minus x one, x one कितना है वन, ठीक है। तो यहां से ये y इज इक्वल टू, यहां से बच गया आपके पास माइनस टू और नीचे में बच गया आपका माइनस वन, यानी two into x minus one. ये किसका निकला, ए बी, लिखते चलिए वाई ए बी, ठीक है। अभी तीनों निकालना पड़ेगा। फिर equation of line A B के बाद अब बी सी का निकाल लीजिए, ये बी सी, ठीक है।
बीसी के लिए क्या हो जाएगा, देखिए y माइनस वाई वन, अब इसको वाई वन मान लीजिए, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा टू, और फिर इधर में आपका y one minus y two यानी two minus one by x one minus x two, x one क्या है इसका two minus three, two minus three और इधर में x minus x one, x one कितना है आपका टू, ठीक है। तो देखिए यहां से क्या हो जाएगा, ये वन और नीचे में माइनस वन, ठीक है, तो यहां से ये y minus two is equal to ये आपका बच जाएगा माइनस एक्स, माइनस वन बचेगा ना यहाँ, माइनस एक्स और प्लस टू, ठीक है, तो ये इधर आके आपका जुड़ जाएगा, तो यहां से y इज इक्वल टू ये आपका हो जाएगा फोर माइनस एक्स, और ये किसका निकला BC, ठीक है। इस तरह से हम लोग y सेपरेट करके चल रहे हैं, हमको y dx करना है ना, इसलिए y को हम लोग अलग ही रख रहे हैं, ठीक है। अब आ जाइए नेक्स्ट, एक और बच रहा है आपका AC, ठीक है। देखिए यहां से इक्वेशन ऑफ लाइन AC, ठीक है, ये रहा AC, x one y one और वो एक्स टू वाई टू मानिए। तो चलिए y minus y one, y minus y one, y one क्या है जीरो, उसके बाद y one minus y two यानी जीरो माइनस वाई टू यानी वन, और फिर x one minus x two यानी वन माइनस थ्री, और ये x माइनस एक्स वन, ठीक है। तो ये क्या हो गया y A C is equal to, यहां आपके पास बच गया माइनस वन और नीचे में माइनस टू, ठीक है, यानी वन बाई टू और ये एक्स माइनस वन। चलिए तो अब एक काम करते हैं, सबको लिख लेते हैं, ठीक है। हमको जो चाहिए था क्या था, ये वाई ए बी, ये कितना आया आपका y is equal to A B जो आया है ये आपका टू इंटू ये x माइनस वन आया, बी सी का आया आपका फोर माइनस एक्स, और ए सी का जो आया है वो क्या आया y इज इक्वल टू, ठीक है, और ये y is equal to one by two और ये x माइनस वन, ठीक है। चलिए अब हम लोग एरिया फाइंड आउट करते हैं, इसका काम हो चुका है। अब तो देयरफॉर लिख दीजिए कि यहां से area of triangle A B C is equal to सबसे पहले ये एरिया निकाल लेते हैं। एरिया ऑफ ट्रायंगल आपका A B D, A B D, उसके बाद प्लस ये वाला पोर्शन प्लस एरिया ऑफ ये क्वाड्रिलेटरल क्या है आपका B C E D, B C E D, और फिर ये दोनों को प्लस कर लीजिए, ठीक है। ये दोनों को प्लस करने के बाद अब माइनस कर लीजिए किसका, minus area of triangle A C E, A C E, ठीक है, हो गया। अब इसके बाद कर लीजिए integrate area of triangle A B D, कहां से कहां, वन टू टू, ठीक है। और इसके ये एरिया किससे बन रहा है, ये वाले लाइन से बन रहा है, ठीक है ना। ये लाइन क्या है आपका वाई डी एक्स है ना, लिख देते हैं एक बार वाई ए बी और ये डी एक्स प्लस फिर वन से आ, फिर आगे टू से थ्री, ये टू टू थ्री। अब ये जो एरिया है, ये जो एरिया आप देख पा रहे हैं ये, ठीक है, ये किस लाइन से बन रहा है, वाई बी सी से, किससे, वाई बी सी से, और ये डी एक्स प्लस फिर अब ये जो ट्रायंगल इसको जो हमको माइनस करना है ये किस लाइन से बन रहा है, ये, ठीक है, ये जो बन रहा है आपको ए सी से, तो लिख दीजिए यहां से वाई ए सी, ठीक है, और इंटू डी एक्स, और इसका लिमिट कहां से कहां हो जाएगा, one two three, one two three, ठीक है ना, वन टू थ्री, ये आपका थ्री हो जाए बस। अब यहां से रख दीजिए, ये आपका हो जाएगा one two two Y A B, ये क्या है टू टाइम्स, ये आपका टू बाहर कीजिए और ये x minus one into d x plus Y B C, B C क्या है फोर माइनस एक्स है, तो ये टू टू थ्री और ये फोर माइनस एक्स और ये d x plus Y A C है ना, और ये वन टू थ्री और वाई ए सी क्या है वन बाई टू और ये x minus one into d x, ठीक है। इंटीग्रेट कर लेते हैं, x का यहां से ये x square by two minus one का x हो जाएगा, ठीक है, ये वन टू टू, ठीक है, फिर ये फोर का हो जाएगा आपका फोर एक्स और ये minus x square by two, ठीक है, ये कहाँ से कहाँ टू टू थ्री, यहाँ से ये वन बाई टू, फिर ये x square by two, x का एक्स स्क्वायर और ये एक्स वन का एक्स, और ये कहाँ से कहाँ वन टू थ्री। चलिए हाँ देख लेते हैं क्या हो जाएगा, टू अपर लिमिट डालते हैं, अपर लिमिट डालिए यहाँ से, देखिए टू का square four by two two और ये माइनस टू माइनस, फिर अब वन रखते हैं, लोअर लिमिट रखते हैं वन, तो वन बाई टू और ये minus one, one by two minus one, इसका हो गया। आगे बढ़ते हैं, थ्री रखते हैं तो ये ट्वेल्व माइनस ये nine by two minus two रखते हैं तो यहाँ से हो जाएगा ये आपका एट माइनस टू, है ना, टू का square four by two, two हो जाएगा। Next one by two, three रखते हैं तो थ्री का square nine by two minus three, one रखते हैं तो one by two minus one, minus one by two और माइनस वन, ये रहा। ठीक है, चलिए हो गया आपका। एक मिनट, एक मिनट, यहाँ माइनस करना था, ये आपको ये वाला एरिया माइनस करना है, माइनस है, ठीक है, तो माइनस है, ठीक है, और यहाँ भी आपका ये माइनस हो जाएगा, ठीक है, अगर नहीं तो फिर सारा मेहनत बेकार, ठीक है। चलिए क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ से ये तो जीरो हो गया और यहाँ से माइनस वन बाई टू बचेगा, तो यहाँ one by two minus one, minus one by two बचेगा, बाहर में माइनस है तो वन बाई टू, फिर बाहर में इंटू टू है, वन बच जाएगा, प्लस ये आपका ट्वेंटी फोर और minus nine, fifteen by two, यहाँ से क्या बच जाएगा आपके पास फिफ्टीन बाई टू और माइनस सिक्स, माइनस सिक्स ये हो गया, माइनस इधर में माइनस वन बाई टू यहाँ फिर बचेगा आपके पास ये प्लस वन बाई टू, चलिए इसको भी लिख ही लेते हैं, ये वन बाई टू इंटू इसका क्या हो जाएगा, ये सिक्स नाइन माइनस सिक्स यानी थ्री बाई टू और ये प्लस वन बाई टू, ठीक है। चलिए तो ये वन प्लस ट्वेल्व ये आपका फिर थ्री बाई टू दे देगा और ये माइनस यहाँ से टू बचेगा तो कितना बच जाएगा वन, ठीक है ना, एलसीएम ले लीजिएगा यहाँ से, ये टू होगा और ये three plus one four, four by two two और फिर बाहर में टू है, कैंसिल हो जाएगा, सिर्फ वन बचेगा, यानी three by two square unit, ठीक है।
अब ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, ठीक है। क्या होगा, अब इस तरह से लाइन का इक्वेशन आपको गिवन होगा, सभी लाइन का इक्वेशन गिवन होगा, ठीक है। तो आप लाइन को प्लॉट कर लीजिए, ठीक है। पॉइंट्स तो आपको मालूम है कि लाइन कैसे ड्रॉ करते हैं, पॉइंट्स डाल के, बस ये, ये और ये मालूम कीजिए, फिर वही प्रोसेस, ठीक है। तो इसलिए ये पॉइंट वाला था, तो पॉइंट में क्या है, पहले लाइन का इक्वेशन निकालना था, इसलिए इस क्वेश्चन को हम सिलेक्ट किए, ठीक है। अब क्या है, अब आगे आप लाइन, तीन लाइन से बनने वाला जो ट्रायंगल बनेगा उसका एरिया आप उस पर एक क्वेश्चन कर लीजिएगा, ठीक है ना। उसमें कुछ नहीं करना है, बस लाइन तो आपको ऑलरेडी गिवन ही है, बस ये लिमिट आपको ढूंढ लेना है। तो जब लाइन ड्रॉ कीजिएगा तो खुद ब खुद आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। एक्स जीरो वाई जीरो रख के जो हम लोग करते हैं लाइन ड्रॉ करने के लिए वही कर लेंगे। बाकी ये याद रखिएगा, ठीक है, किस तरह से दो पॉइंट से जो लाइन पास होता है उसका इक्वेशन होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। बोला using method of integration find the area bounded by the curve. क्या है आपके पास, mod x mod y is equal to one है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अभी अभी मॉड का प्रॉपर्टी मालूम था, बताया गया इस पर भी एक क्वेश्चन, ठीक है। क्या है यहाँ से देखिए, सबसे पहले यहाँ पर क्या क्या हो सकता है, एक्स पॉजिटिव वो लिख लीजिए, वाई पॉजिटिव, ठीक है, है ना। मॉड को ओपन करेंगे तो पॉजिटिव नेगेटिव ओपन होगा ना, तो यहाँ पे एक्स पॉजिटिव वाई निगेटिव, फिर आपका एक्स निगेटिव वाई पॉजिटिव, ऐसा कर सकते हैं ना। फिर आपका एक्स निगेटिव वाई निगेटिव हो सकता है, ठीक है ना। उसके बाद फिर आपका एक्स पॉजिटिव और वाई निगेटिव, ये चार कंडीशन यहां से बन सकता है। अब अगर ऐसा बनता है तो देखिए लाइन क्या हो जाएगा, ठीक है ना। तो देखिए यानी कहने का देखिए यहां से y एक प्लस वाई और माइनस वाई आएगा ना जी, फिर उसके बाद x भी आपके पास x और माइनस x आएगा ना, है ना, ये आएगा ना, ये तो आएगा ना, ठीक है। बना लीजिए पॉजिटिव पॉजिटिव, एक बार पॉजिटिव फिर निगेटिव, ठीक है, फिर निगेटिव निगेटिव, ठीक है, फिर एक्स पॉजिटिव वाई निगेटिव, ऐसा करके ये कॉम्बिनेशन आप बना लीजिए, ठीक है। अब जब ऐसा कर लेते हैं तो अब देखिए लाइन क्या होगा, जब दोनों पॉजिटिव होगा तो यहाँ से क्या ओपन होगा, x plus y is equal to one, ठीक है। एक्स निगेटिव होगा तो ये निगेटिव और ये positive is equal to one, ठीक है। दोनों negative minus one minus minus y ये हो जाएगा, एक्स पॉजिटिव तो ये प्लस और ये फिर minus y is equal to one. यही चार इक्वेशन आपके पास आया, ठीक है।
इससे आपको कर्व ड्रॉ करना है, फिर एरिया फाइंड आउट कर लेना है, ठीक है। तो चलिए इस चीज को पहले आप नोट कर लीजिए, ठीक है। चलिए मिटाते हैं इसको, ठीक है। अब आपके पास देखिए चार लाइन है, ठीक है। पहला क्या है, x plus y is equal to one है, ठीक है। देखिए क्या करेंगे, x y, ठीक है, x को जीरो रखेंगे, x को जीरो रखेंगे तो y वन, और उसके बाद जब y को जीरो रखेंगे तो x वन, ठीक है। तो क्या इसका आपका लाइन आ जाएगा, देखिए वन जीरो वन जीरो लीजिए और ये आपका जीरो कॉमा वन, ठीक है। अब आ जाइए, अब इधर में x जीरो रखते हैं तो y वन है ना, और y जीरो रखते हैं तो x माइनस वन, बस यही आने वाला है आपका, यहाँ माइनस वन और जीरो आ जाएगा, ठीक है। यहाँ जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा वन और माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। यही रहा आपका, ठीक है, सॉरी x जीरो और y माइनस वन, ठीक है। तो चलिए देख लीजिए, इसको ज्वाइन कर लीजिए, फिर देखिए ये क्या हो जाएगा, इसको ज्वाइन कर लीजिए, ये ज्वाइन कर लीजिए, ये यही रहा आपका, ठीक है। क्या क्या है अगर लिखना चाहते हैं तो लिख दीजिए। ये आपका x plus y is equal to one का हुआ, ये जो हुआ माइनस एक्स प्लस वाई का, रहने दीजिए। हमको क्या करना है, देखिए चारों एक ही तरह दिख रहा है, ठीक है ना। यहां से यहां तक का डिस्टेंस कितना है, वन है, ठीक है। यहां से यहां भी क्या है आपका वन ही है, इधर भी वन ही है, ठीक है, और ये भी आपका वन ही, यानी चारों एक जैसा ही हो गया, ठीक है। तो करना क्या है, एक का एरिया निकालिए, इसका एरिया सिर्फ फाइंड आउट कीजिए और चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका टोटल एरिया आ जाएगा, ठीक है। नेमिंग कर दीजिए ए बी सी डी, ठीक है। अब एक चीज देखिए यहाँ पर क्या है, ये आपका एक ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है, है ना, एक राइट एंगल ट्रायंगल यहाँ पर दिख रहा है ना। इसका अगर एरिया आप निकालते हैं तो वन बाई टू बेस और हाइट, ये भी कितना है वन है, यानी इसका एरिया कितना आने वाला है, एक का वन बाई टू, टोटल कितना है चार है, तो चार से मल्टीप्लाई अगर इसको कर लेते हैं, यानी यहां से टू स्क्वायर यूनिट एरिया आने वाला है, ठीक है, ठीक है। जब टू स्क्वायर यूनिट आने वाला है, चलिए अब इस चीज को इंटीग्रेशन से करते हैं, ठीक है। तो ये हमको चाहिए, चलिए यहां से y कर लेते हैं, तो y वन माइनस एक्स हो जाएगा, यही होगा ना। तो चलिए सबसे पहले हम लोग एरिया निकाल लेते हैं, एरिया ऑफ रीजन क्या है वो, ओ ए बी ओ, ठीक है। कहां से कहां, इसका लिमिट क्या है, zero to one, zero to one, ये आपका जीरो टू वन, और ये किससे बन रहा है, ये, ये वाले लाइन से, ठीक है। ये क्या है, वाई डी एक्स इसके लिए करेंगे, ठीक है। तो zero to one, y, y क्या है आपका वन माइनस एक्स, ये भी तो क्या हो जाएगा देखिए वन, वन का इंटीग्रेशन एक्स हो जाएगा माइनस एक्स का कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, और ये कहां से कहां जीरो टू वन, तो अपर लिमिट डालिए तो ये one minus one by two, यहाँ वन रखेंगे तो one by two minus lower limit दोनों में एक्स दिख रहा है तो वो जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो one minus one by two यानी वन बाई टू, ठीक है। तो टोटल एरिया, ठीक है ना, ये तो इस पोर्शन का आया। तो फाइनली देयरफॉर टोटल एरिया लिख दीजिए, है ना। टोटल एरिया जो हो जाएगा four times one by two, four times of O A B O, ठीक है, लिख लीजिएगा, बात समझ रहे हैं क्या करना है, ठीक है। ये टू स्क्वायर यूनिट, ठीक है, तो इंटीग्रेशन से करना था आपको, ठीक है। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, प्रैक्टिस कीजिएगा, ये भी लाइन पे ही है ना, तो लाइन तो छोड़ के जा नहीं सकते, ठीक है, क्यों रिस्क लेने का। बोला इसमें कि make a rough sketch of the region, region इस तरह से डिफाइन किया गया है आपको, ठीक है, इनइक्वालिटीज गिवन है, and find the area of the region by the method of integration. तो चलिए सबसे पहले जो यहाँ पर आपको इनइक्वालिटीज गिवन है, एक, एक ये है, दो और ये तीन तीन गिवन, ठीक है। तो सबसे पहले लिखिए क्या क्या है यहाँ पर, देखिए पहला क्या है आपका एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। यहाँ पर दो इनइक्वालिटीज आपको गिवन है, तो सबसे पहले इसको अलग करते हैं। क्या है, एक y जो है ये greater than equal to zero है और दूसरा आपका y जो है वो less than equal to x square plus one, ठीक है। तो इनइक्वालिटीज अगर गिवन है तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। करना क्या है, हमको मालूम है कि हम ग्राफ किसके लिए ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो चलिए हम इक्वल के लिए ही ग्राफ ड्रॉ करेंगे, ठीक है। बाकी जो लेस देन और ग्रेटर देन गिवन है देखेंगे उसका क्या करना है। तो सबसे पहले तो आप इस तरह से इक्वल कर लीजिए, ठीक है। इसके लिए हम लोग ग्राफ ड्रा करेंगे, ठीक है। पहला इनइक्वालिटी ये है। दूसरा, दूसरा देखिए क्या है कि y जो है वो आपका greater than equal to zero and less than equal to x plus one. तो यहाँ भी देखिए एक तो ये है, हो गया ये, दूसरा है ना y greater than equal to zero, ये एक ऑलरेडी हो चुका है। तो यहाँ से देखिए ये क्या है आपका y is equal to x plus one के लिए, ये एक लाइन है, इसके लिए हम लोग ड्रा करेंगे एक, ठीक है ना, इसका, इसको हम लोग ट्रेस करेंगे, फिर उसके बाद देखेंगे कि वो जो इनइक्वालिटीज है उसका क्या करना है, ठीक है। और तीसरा क्या गिवन है आपका देख लीजिए यहाँ से, x greater than equal to zero and less than equal to two. तो चलिए यहाँ से x greater than equal to zero एक हुआ और दूसरा आपका x less than equal to two है, ठीक है। तो यहाँ से एक हो जाएगा x is equal to zero और दूसरा x is equal to two. बस ये सब जो आप देख रहे हैं घिरा हुआ, ठीक है ना, इसी के लिए आप पहले ड्रा कीजिए, उसके बाद फिर हम लोग सोचेंगे कि जो इनइक्वालिटीज गिवन है लेस देन ग्रेटर देन उसका क्या करना है, ठीक है। चलिए तो आइए देखते हैं। सबसे पहले है आपका, सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं y is equal to x square और y is equal to zero, y is equal to zero क्या हो जाएगा, x एक्सिस का इक्वेशन है ये, ठीक है ना, ये x और ये y, ठीक है ना। तो x is, y is equal to zero ये x एक्सिस का इक्वेशन हो गया, ठीक है। दूसरा एक इसका भी देख लीजिए, x is equal to zero, x is equal to zero ये किसका हो गया, y एक्सिस का वो इक्वेशन है, ठीक है। दो तो हुआ, ठीक है, ये और ये, ठीक है। अब आते हैं y is equal to x square plus one, parabola है, है ना, स्टार्टिंग में भी बताया था कि किस तरह से इसको हमको ड्रा करना है, ठीक है। तो चलिए यही है, देखिए यहां से कैसे करेंगे। अगर यहां से x का वैल्यू अगर आप जीरो रखते हैं, ठीक है, तो y कितना हो जाएगा, यहां से वन हो जाएगा, ठीक है, y is equal to one, ठीक है। तो यही आपका पॉइंट हो जाएगा आपका जीरो कॉमा वन। अब बाकी पैराबोला है तो क्या है, x पे स्क्वायर है तो वो क्या है, y एक्सिस के अबाउट सिमेट्री होगा और क्या होगा, अपवर्ड होगा, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ निगेटिव है नहीं आपको, ठीक है। चलिए उसका हो गया। अब दूसरा क्या है, इसका भी हो गया, अरे इसका हो गया आपका। अब बच रहा है आपका एक line x plus y is equal to x plus one. इसका कैसे ड्रा कर लेंगे, देखिए यहां से x और फिर y, ठीक है। एक बार x को जीरो रखिएगा, x को जीरो रखेंगे तो y कितना हो जाएगा, वन, ठीक है। उसके बाद जब एक बार y को जीरो रखिएगा तो x कितना हो जाएगा, माइनस वन, ठीक है। तो ये आपका हो गया यहां से ये माइनस वन और जीरो, ठीक है, और एक ये देख लीजिए एक्स जीरो वाई वन, यानी यही पॉइंट, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग लाइन भी ड्रा कर लेते हैं। देखिए क्या हो जाएगा, यहां से यही आपका लाइन हो जाएगा जो ये, ठीक है, लाइन भी हो गया आपका। ये जो पैराबोला है ये क्या है आपका, y is equal to x square plus one, ठीक है। ये जो लाइन है ये क्या है, y is equal to x plus one, ठीक है, सब हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, बच कौन रहा है, x is equal to two, ठीक है। तो देखिए ये वन यूनिट है तो वन टू यहाँ कहीं होगा। तो चलिए इसका भी हम लोग ड्रा कर ही लेते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका x is equal to two. अब सारा ग्राफ ड्रा हो चुका है आपका, ठीक है। अब आते हैं हम लोग जो इक्वालिटी इनइक्वालिटी जो गिवन है उसके बारे में सोचते हैं। सबसे पहले यहां से शुरू करते हैं। देखिए y greater than equal to zero, ठीक है, y greater than equal to zero, तो ग्रेटर देन कहाँ होगा, यहां से ऊपर, ठीक है, और इक्वल कहाँ होगा, इस एक्सिस पे, ठीक है। तो y के बारे में आपके पास इंफॉर्मेशन है कि आप यहां से ऊपर ही रहेंगे, यहां से ऊपर ही रहेंगे, ठीक है, ठीक है, यानी अभी जो भी होगा ऊपर की तरफ। नेक्स्ट फिर यहां से देख लेते हैं आपका x is equal to zero, तो देखिए यहां से x greater than equal to zero, x greater than and equal to zero, तो x greater कहां से होगा, इधर से इधर, और इक्वल टू जीरो मतलब इधर से इधर, ठीक है। ये बोल रहा था ऊपर, ये बोल रहा है इधर, कहने का मतलब ये जो x और y जो आपको गिवन है greater than equal to zero, यहां से हमको पता चला कि बस अभी आपको इतना ही में रहना है, यहां से बस इतना ही के इधर और इधर रहना है, ठीक है। तो चलिए अब ये और इसका टेंशन यहां से अभी खत्म हुआ, इधर भी कुछ करना था क्या, नहीं करना है अब, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट है आपका y is equal to x square plus one, इसका देख लेते हैं ये क्या बोल रहा है, ठीक है। इनइक्वालिटी के लिए ना अब less than equal to x square plus one, तो इस तरह का इनइक्वालिटी को जब हमको चेक करना होता है तो क्या करते हैं हम लोग, या तो कर्व के इधर में या इधर में एक पॉइंट लेते हैं, ठीक है ना, और उस पॉइंट को उस कर्व में रखते हैं, ठीक है। अगर ये जो इनइक्वालिटी गिवन है, अगर उस पॉइंट के लिए वो अगर ट्रू होता है तो जिधर जिधर से हम लोग पॉइंट लेते हैं उधर का ही एरिया हम लोग ले, यानी उधर ही हम लोग चलेंगे, ठीक है। अगर फॉल्स हो गया तो उसके अपोजिट चलेंगे। तो इस तरह से चेक करने के लिए सबसे सिंपल सा कहानी है इसका कि आप इसके जगह पे जीरो जीरो डाल दीजिए। जीरो जीरो मतलब ये जो पॉइंट है ओरिजिन का, इसको रख के आप चेक कर लीजिए क्या होता है। तो जैसे ही यहाँ जीरो जीरो रखिएगा तो ये देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, zero less than equal to, ये भी जीरो प्लस वन, तो zero less than equal to one. क्या ये बात सही है या गलत है? ठीक है, वन जो है जीरो से बड़ा होगा, ये बात सही है, ये बात ट्रू है, है ना। क्या है ये? ट्रू है। तो ट्रू है कहने का मतलब ये जो आपका पैराबोला है ये इधर ही, इससे इससे ये इंफॉर्मेशन मिल रहा है आपको कि आप इधर ही रहिए, ठीक है, इधर ही रहिए, इधर का छोड़िए आप, इधर हमको देखना भी नहीं है, क्यों? ये और ये हमको सपोर्ट कर चुका है, ठीक है, तो ओरिजिन की तरफ यानी इधर पे, ठीक है। अगर फॉल्स होता तो फिर हम लोग ऊपर की तरफ जाते, ठीक है। चलिए इसका भी हो गया। अब आगे आते हैं। अब एक और बच रहा है क्या, वो जो लाइन है आपका क्या है कि y less than equal to x plus one, इसमें भी वही कहानी कर लेते हैं, ठीक है। जीरो जीरो रख लेते हैं तो zero less than equal to zero plus one, यानी zero less than equal to one. बात सही है, ये ये भी क्या हो रहा है, ट्रू हो रहा है। तो ये भी लाइन बोल रहा है कि हाँ आप भी इधर ही रहिए, यानी ये भी यहां से भी मिल रहा है कि आप इधर ही रहिए, ठीक है। मगर हमको इस लाइन और कर्व के बीच का एरिया फाइंड आउट करना है। तो ये जो अभी देख देख रहे हैं, ये जो कर्व के ऊपर जो यानी पैराबोला के ऊपर में है वो नहीं, यानी ये भी बोल रहा है कि इधर और ये पैराबोला भी बोल रहा है कि इधर ही, ये इधर ही है ना, इधर ही में रही, और ये भी बोल रहा है इधर ही में, तो क्यों हम यहां से ले, हमको इस दोनों के बीच का एरिया चाहिए ना, बात समझ रहे हैं, तो ये नहीं चाहिए हमको, ठीक है। अब आ जाइए, हमको कॉमन एरिया ढूंढना है, ठीक है। अब एक और बच रहा है कि x less than equal to two, तो लेस देन के लिए इधर ही रहिए, है ना, ये इधर ही, ठीक है। यानी ये जो लाइन है x is equal to, ये भी आपका इधर ही रहने वाला है। यानी सारा जो मिला के जो फाइनल आपका जो आ रहा है एरिया, कि आप यही एरिया निकाल के बता दीजिए, ठीक है ना, ये, ठीक है, ये एरिया आपको फाइंड आउट करना। चलिए हो गया, अब इसका काम खत्म है, ठीक है, इसको हटाते हैं, इससे जो लेना था हमको ले चुके हैं। अब हम लोग फिर अभी तक जो किए एरिया फाइंड आउट करने के लिए, अब वही काम करने वाले हैं, ठीक है।
अब कैसे कैसे एरिया वहां पर हम निकालें, तो देखिए यहां से, ठीक है, अभी देख रहे हैं कि यहां पर दो तरह का एरिया बन रहा है। क्या, एक, एक तो ये आपका जो पैराबोला है ये, ठीक है, ये यहां तक ये एक एरिया बना रहा है, ठीक है, ये पैराबोला की वजह से बन रहा है। और इधर ये जो है ये किसकी वजह से, लाइन की वजह से, यानी यहां पर ये दोनों इंटरसेक्ट कर रहा है। हमको ये पॉइंट चाहिए, ये पॉइंट चाहिए, नेमिंग कर लीजिए ए बी सी डी, ये डी पॉइंट चाहिए, point of intersection of line and parabola, वो हमको चाहिए, ठीक है। तो देखिए यहां से आपका लाइन क्या है, y is equal to x plus one है, और जो पैराबोला है वो क्या है, y is equal to x square plus one. बस इस दोनों को सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। Solving equation one and two, equation one and two क्या हो जाएगा, दोनों देखिए y के बराबर ही है, तो आप यहां से कर लीजिए कि x square plus one is equal to x plus one, ये ये आपका हटे हट जाएगा, तो x square is equal to x, यानी यहां से x square minus x is equal to zero, x common कर लीजिए तो x माइनस वन, तो एक हो जाएगा x is equal to zero और एक हो जाएगा x is equal to one, ठीक है। तो चलिए x is equal to zero नहीं चाहिए, यही है ये x is equal to one, यानी ये जो मिला आपका क्या मिला, x is equal to one. Y भी निकाल ले क्या, कोई जरूरत नहीं है, हमको एरिया जीरो टू वन और वन टू वन से टू चल चले जाना है बस, y निकालने की जरूरत नहीं है, बस हमको वो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन चाहिए था जो कि मिल चुका है, ठीक है। तो चलिए इस तरह से आपका वो भी पॉइंट निकल गया। अब क्या करें, तो चलिए आपके पास दो एरिया हुआ, एक ये पैराबोला की वजह से और दूसरा लाइन की वजह से, ठीक है। तो चलिए फाइंड आउट कर लेते हैं। देयरफॉर यहां से जो आपका एरिया हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, देखिए जीरो टू क्या है वन, जीरो टू वन और फिर वन टू टू, ठीक है, क्या y d x, y d x, ठीक है। ये जीरो टू वन किसकी वजह से, पैराबोला, ठीक है ना, लिख लीजिएगा। ये किसकी वजह से, लाइन की वजह से, ठीक है, बस लिख लीजिए क्या क्या है। देखिए zero to one y, parabola क्या है आपका, x square plus one into d x plus ये वन टू टू लाइन क्या है, एक्स प्लस वन। बस अब इसी को कैलकुलेट कर लीजिए, उसका काम, उसका भी काम अब हो चुका, ठीक है। यही रहा आपका, यही जो आंसर आएगा आपका फाइनल होगा। देखिए x cube by three x square का और एक्स का कितना हो जाएगा, वन का हो जाएगा आपका एक्स और ये जीरो टू वन, फिर यहां से एक्स का हो जाएगा x square by two and one का एक्स और ये वन टू टू।
ठीक है, अपर लिमिट डालते हैं तो यहां से वन बाई थ्री और प्लस वन, और लोअर लिमिट डालेंगे तो ये तो जीरो ही हो जाएगा, दोनों में एक्स है और जीरो डालेंगे तो जीरो हो जाएगा। यहां आते हैं, टू डालेंगे तो टू का स्क्वायर फोर बाई टू यानी ये टू और plus two, upper limit minus lower limit, one डालेंगे तो यहां से वन बाई टू और प्लस वन, ठीक है, तो यही रहा। यहां से ये आपका हो जाएगा थ्री, ये फोर बाई थ्री और यहां से ये प्लस फोर और यहां से माइनस थ्री बाई टू। अब एलसीएम ले लीजिए, क्या हो जाएगा देखिए आपका यहां से थ्री और टू का जो एलसीएम हो जाएगा यहां से ये सिक्स हो जाएगा और ये four into two eight plus four into six twenty four, twenty four और उसके बाद माइनस नाइन, माइनस नाइन यानी यहां से ये twenty three by six square unit, यही आपका फाइनल एरिया निकल के आया। ठीक है, यही रहा आपका एरिया। ठीक है, तो इस तरह से जो एक आपको यहां पर भीड़ दिख रहा था, है ना, अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, कोई टफ चीज नहीं है। ठीक है, बस क्या करना है, अगर इनइक्वालिटीज गिवन है तो देने तो है तो है। ठीक है, करना क्या है वहां से कि आप इक्वालिटीज के इक्वल के लिए ही काम कीजिए। ठीक है, और बाद में वो बोल रहा है लेस देन ग्रेटर देन, उसके अकॉर्डिंग आप रीजन डिसाइड कर लीजिए। ठीक है, यही है आपका inequality based area bounded by curve. ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए क्या है आपका, हाँ, एक छोटा सा क्वेश्चन है आपका, find the area bounded by the curve y is equal to इतना माइनस वन और वन के बीच में। ठीक है, चलिए इसको भी डील कर लेते हैं। क्या है आपका given, y is equal to x और ये है ना। अब आ जाइए यहां से देखिए ये x पॉजिटिव हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर होगा। कब, जब x जो आपका पॉजिटिव हो। ठीक है, x अगर जीरो से बड़ा होगा तो ये x होगा ना, और x into x x square, और यहां से ये माइनस एक्स स्क्वायर होगा कब, जब x जीरो से छोटा हो। ठीक है, बात समझ रहे हैं ना। ये आपका क्या हो जाएगा, x इंटू एक्स, इसके लिए x पॉजिटिव होगा तब, और ये x इंटू माइनस एक्स होगा जब x आपका निगेटिव होगा। ठीक है, अब आ जाइए, क्या दिख रहा है, y is equal to x square और दूसरा y is equal to minus x square. क्या है ये? पैराबोला है। ड्रॉ कर दें, पहले करते हैं उसके बाद फिर बात करते हैं, ठीक है। पहला क्या है, y is equal to x square, ठीक है, ऐसा। उसके बाद y is equal to minus x square, ऐसा, ठीक है, हाँ हाँ ठीक है, छोड़ दें यहीं तक। कुछ कंडीशंस है, इनइक्वालिटीज है, उस पर भी फोकस कीजिए। x greater than equal to zero, x greater than equal to zero है, याद रखिए, ठीक है ना। तो इसको इधर खींचने की जरूरत नहीं है, बात समझ गए ना। जा, जाना था हमको यहीं तक, ठीक है। अब इधर का, इधर का भी सोचो, ठीक है ना। ये तो चलो x ग्रेटर देन जीरो और इक्वल टू जीरो के लिए हो गया। ये क्या है, ठीक है, x लेस देन के लिए, ठीक है ना। तो x लेस देन आपका इधर होता है, ठीक है। आ जाइए, ये रहा, तो ये सब भी ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो चलिए, ये x ग्रेटर देन के लिए हो गया आपका इधर, ये ये आपका x ग्रेटर देन के लिए हो गया और ये x लेस देन के लिए। अब और भी कुछ है, x is equal to one है, तो चलिए मान लेते हैं x is equal to one यही है, ठीक है। और दूसरा x is equal to minus one है, बस यही एरिया है, ठीक है ना। इसको कैलकुलेट कर लीजिए, हो जाएगा आपका। चलिए आते हैं हम लोग अब डायरेक्ट कैलकुलेट कर लेते हैं। ऑब्जेक्टिव है उसी हिसाब से, ऑब्जेक्टिव के हिसाब से ही कैलकुलेट करते हैं। चलिए minus one two zero, minus one two zero और वाई डी एक्स है ना, इसके लिए ये क्या हो जाएगा, माइनस आपका एक्स स्क्वायर और ये डी एक्स है ना, नीचे है, नीचे मोड के अंदर प्लस, फिर आपका zero two one, zero two one और वो क्या है आपका एक्स स्क्वायर और डी एक्स, ठीक है। बस ये माइनस बाहर कीजिए और एक्स स्क्वायर का आपका x cube by three, x cube by three और ये माइनस वन टू जीरो और यहाँ से ये एक्स क्यूब बाई थ्री और ये आपका हो जाएगा zero to one. Upper limit minus हटाइए, मोड उसका काम तमाम करता है, जीरो रखिए यहाँ जीरो माइनस और ये वन बाई थ्री रखेंगे, माइनस वन रखेंगे तो माइनस होगा, तो ये प्लस वन बाई थ्री और यहाँ भी ये one by three minus zero, ठीक है। तो ये वन बाई थ्री और प्लस वन बाई, ये वन बाई थ्री यहाँ, वन बाई थ्री यहाँ, ठीक है, ये two by three, two by three आपका आंसर हुआ, ठीक है। तो बस यही था। यहाँ पर ये एक चीज ध्यान रखना था कि ऐसे ही y is, y is equal to x square देख के आप यहाँ तक ना बढ़ जाएं, ठीक है, फिर माइनस एक्स स्क्वायर देख के इधर ना चले जाएं, ठीक है, ये भी कंडीशंस आपको देखना है, ठीक है ना। इसीलिए अब देखिए, अब दो दो क्वेश्चन हो गया ना आपको इनइक्वालिटीज से, क्लियर है, ठीक है ना। तो इस तरह से ये सब क्वेश्चन डील करें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है आपका। हम्म, तो इस तरह से आज का lecture आपका यहीं पे कंप्लीट हुआ, area bounded by simple curve, ठीक है ना। आपके बोर्ड एग्जाम में सिर्फ सिंपल कर्व की ही बात है, ठीक है, सिलेबस में, बोर्ड्स के सिलेबस में सिर्फ सिंपल कर्व की, तो उसके साथ साथ लाइन को मत भूलिएगा, ठीक है। इसमें जो दो तीन एक्स्ट्रा क्वेश्चन कराया गया है, मॉड एक्स मॉड वाई वाला, ठीक है, उसके बाद वो जो पॉइंट्स है, है ना, ट्रायंगल बना के, फिर उस पर बोले कि अब जब लाइंस गिवन हो तो ट्रायंगल ड्रा करके फिर वो एरिया, वो सब क्वेश्चन अच्छे से प्रैक्टिस करें। Thank you, best of luck.